Hi everyone, welcome to Magnet Brains. This is your physics mentor Palak Rakhyani. इस पर्टिकुलर वीडियो में हम देखने वाले हैं इलेक्ट्रिक जनरेटर, यानी पिछले सेशन में ईएमआई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की पूरी वर्किंग पढ़ी थी। तो बेटा उसी पे बेस्ड होते हैं इलेक्ट्रिक जनरेटर, जो कि होते हैं दो टाइप के, ac generator, dc generator, दोनों की कहानी पढ़ेंगे। अब मैम ये AC DC वर्ड क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म आपको यहाँ दिख रहा है, alternating current and direct current. तो इनकी भी कहानी समझ लेंगे कि ये दोनों होते क्या हैं। वीडियो के एंड तक बने रहना ताकि आपके सारे डाउट्स जो हैं क्लियर हो जाएं। और एक और बात बता दूं कि ये जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं ओलंपियाड के हिसाब से तो है ही, बट ओलंपियाड बेसिकली जो है आपके बोर्ड्स का सिलेबस भी कवर करता है, यानी बोर्ड्स की जो तैयारी है, आपकी CBSE की जो तैयारी है, उसी में आपको स्ट्रेंथन अप कर सकता है। तो आप जो है ये वीडियो बिल्कुल बिना डरे बोलो मैम कुछ एक्स्ट्रा होगा नहीं, जितना आपका दिया रहता है एनसीईआरटी में उतनी ही बात हम करेंगे। One more thing to tell कि अब Magnet Brains पे जो है आपको बुक्स एंड ई बुक्स भी मिलती है। इतना तो हम सभी को पता है कि Magnet Brains ऐसा प्लेटफॉर्म है केजी से लेकर ट्वेल्थ तक बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं जितनी भी वीडियोस हैं। और अब सिर्फ आपके लिए हमने जितनी भी बुक्स हैं, theory books, MCQ, sample paper, उनको बुक्स एंड ई बुक्स में अवेलेबल करवाया है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, उस फॉर्म को भरिए एंड हमारी टीम आपसे जल्द से जल्द कॉन्टैक्ट करेंगी। तो शुरुआत करते हैं इस सेशन की इलेक्ट्रिक जनरेटर की कहानी। अब जनरेटर सबसे पहले तो वर्ड समझो, क्योंकि काफ़ी आम लाइफ में हम इस वर्ड को सुनते हैं जनरेटर। तो जनरेटर या फिर इसका दूसरा नाम कह लो, अरे इनको बहुत पसंद है, मैं पहले भी बताती थी साइंस में जो है एक नाम से मज़ा नहीं आता। जैसे हमारा भी घर में नाम होता है, घर में अलग नाम है, दोस्तों ने अलग नाम रख रखा है, स्कूल में अलग नाम है, तो वैसे ही यहाँ पे जनरेटर को either you call it a generator और जो है आप इसको एक नया वर्ड कह लो, डायनेमो भी कह सकते हो। ठीक है भाई, ये क्या है, एक मशीन है। बोलो मैम Physics पढ़ रहे हैं, पता है मशीनों की बात आ रही है यहाँ पे। सो अ जनरेटर और dynamo is a machine which is used to generate electric current by converting mechanical energy into electrical energy. जितना सार है, जितनी पूरी आगे मैं बातें करने वाली हूँ, इन तीन, कितनी है, एक दो तीन, हाँ भाई, इन तीन लाइनों में खत्म है। क्या बात है, डिफरेंस क्या आता है? बोलो मैम डीसी मोटर है, ईएमआई है, जनरेटर है, ऐसा लगता है सब एक से ही है। नहीं, डिफरेंस मैं आपको बताऊंगी, घबराना नहीं, बस मेरे साथ साथ जो है आंसर करते जाना कमेंट सेक्शन में, हाँ या ना जवाब देते जाना, हाँ मैम समझ आ रहा है, बिल्कुल सही लग रहा है, तो मुझे भी लगेगा हाँ यार मेरी बातें समझ पाते हो। ठीक है, तो जनरेटर क्या है, काम क्या कर रहे हैं हम, इलेक्ट्रिक एनर्जी चाहिए, करंट चाहिए, घर में बिजली जलानी है, है कि नहीं? So in this case generator या डायनेमो एक ऐसा मशीन है जिससे करंट जो है जनरेट होता है।
किस वे में? अब अगेन we know, यहाँ पे पूरा खेल है एनर्जी का, ताकत का। पलक मैम अपनी एनर्जी कन्वर्ट करके आपके कानों तक सुना रही हैं, इतना पता है कि नहीं भाई? बोलो मैम हाँ यार, आप अपनी एनर्जी लगा रहे हो। बोलो वैसे तो थोड़ा गला बंद लग रहा है मैम का, बिल्कुल सही बात है, लेकिन समझ तो आ रहा है ना, तो पढ़ाई में रुकावट नहीं होनी चाहिए। वैसे ही यहाँ भी कहते हैं एनर्जी तो है ऑलरेडी, अरे एनर्जी कहीं से पैदा नहीं करी, because we all know energy can not be created और नीदर इट कैन बी डिस्ट्रॉयड, ये तो हम सबको पता है। सो, यहाँ पे सिर्फ चेंज हो रहा है फॉर्म में, यहाँ पे ध्यान से सुनना, सिर्फ एनर्जी के फॉर्म में बेटा बदलाव हो रहा है, एनर्जी तो थी ही। In this case what is the difference? Generator में मैकेनिकल एनर्जी, और मैकेनिकल वर्ड कभी-कभी स्टूडेंट्स को समझ नहीं आता है, तो आप काइनेटिक एनर्जी भी आसानी के लिए कह सकते हो। काइनेटिक मैकेनिकल यानी क्या, किसी चीज में अगर वर्क डन हुआ हो, कोई मेहनत लगी हो, कोई मोशन हुआ हो, दैट इज काइनेटिक और मैकेनिकल एनर्जी आप कह सकते हो। तो जनरेटर के केस में मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट किया जाता है इलेक्ट्रिकल में, यानी हो सकता है इस मशीन ने कोई मोशन लिया हो और उस मोशन से जो एनर्जी थी वो कन्वर्ट हुई इलेक्ट्रिकल में, जिससे कि पूरी बात हम करने वाले हैं। लेकिन शुरुआत करने से पहले बेटा कॉन्सेप्ट हमेशा क्लियर होना चाहिए। What I've seen students doing is कि यार आप बोर्ड्स में लिख के आ रहे हो, बिल्कुल प्रिंसिपल कंस्ट्रक्शन ऐसे लिखते हैं ना बोर्ड्स में अपन पूरा, जब ac generator वगैरह की वर्किंग होती है, लिख दोगे यहाँ प्रिंसिपल, <clears throat> यहाँ लिख दोगे कंस्ट्रक्शन वर्किंग, ये तो बोला ऐसा पूरा रट के जाते हैं, पर वहां पे कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आ गया, ac generator आ गया, डीसी मोटर आ गया, सारी चीजें आ गई। बोलो मैम अब तो हम भूल गए किसमें क्या बात थी, मैकेनिकल से इसमें। So that's what I am saying, understand the concept, merely रटा मत करो। बिल्कुल मानती हूँ थ्योरी आपको पढ़-, पढ़नी पड़ेगी, लिख के अच्छे फॉर्म में आना है, लेकिन बाद में आके लर्निंग का स्टेप क्या करो। Number one step is understanding. ये चाहे आप पढ़ाई में लो मेरी बात, चाहे आप जो है लाइफ में लो, हमेशा चीज़ों को समझा करो पहले और उसके बाद याद करने जाओगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये मैं मानती हूँ, ऐसा नहीं कहूँगी कि भाई लर्न नहीं करना है, सब अपनी लैंग्वेज में लिख के आओ, नहीं, बुकिश लैंग्वेज कोई बुरी नहीं है, वो बहुत अच्छी साइंटिफिक लैंग्वेज है, but number one thing what you need to do is understand that. तो इसको एक अपनी लाइफ की टिप लेके रखो भाई, ठीक है। चलो तो क्या समझे पहले पॉइंट, वापस देखो इसको और चाहो जितनी जितनी चीजें बोलूं वो नोट डाउन किया करो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है बेटा। अ जनरेटर और अ डायनेमो क्या है, एक ऐसी मशीन है जिससे इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है by converting mechanical energy into electrical energy. Clear हुआ है कॉन्सेप्ट? तो यानी जनरेटर की कहानी हम कैसे पढ़ने वाले हैं। <coughs> अब एक बात सवाल आता है, मैम एक चीज हमने देखी थी डीसी मोटर करके देखा था, है ना, हमने जो है डीसी मोटर करके कुछ देखा था यहाँ पे, है ना, और यहाँ पे आप बोल रहे हो जनरेटर की बात, एसी छोड़ दो, चलो जनरेटर ही लिख देती हूँ मैं, ठीक है।
एक था डीसी मोटर और एक है जनरेटर, इनमें फर्क क्या है, डिफरेंस क्या है? काम तो शायद एक ही लग रहा है मुझे, और जो आप सेटअप है वो भी एक सा ही करते हो, अभी आगे दिखाऊंगी दिखेगा सेम ही। फर्क क्या है, यही तो मांगते हैं ना भाई, डिफरेंस क्या है। तो इसका मैं आपको मेन डिफरेंस आप शायद अभी डेफिनेशन से ही सीख जाओगे। सबसे मेन डिफरेंस क्या है भाई, मोटर में आप क्या कर रहे थे, मोटर में अगर याद हो मोटर की वर्किंग, तो ऐसा कुछ आर्मेचर कॉइल बनाया था हमने, मोटर में कॉइल वगैरह बनाया था, उसमें ऑलरेडी बेटा हमने कनेक्ट करी थी एक बैटरी, याद करिए उसमें ऑलरेडी हमने बैटरी कनेक्ट करी थी, which means in that case हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी तो दे रहे थे, इलेक्ट्रिकल एनर्जी थी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को ही हमने कन्वर्ट कर दिया किसमें, मैकेनिकल एनर्जी में। सबसे बड़ा डिफरेंस है ये, और यहीं पे नंबर कटवा देते हो। यूजुअली काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस आते हैं इस पे, मतलब बोलते हैं ना कुछ कुछ टॉपिक एकदम बोलते हैं हाईलाइटेड, एकदम हॉट हीटेड टॉपिक्स हैं, ये आते ही हैं। मोटर, जनरेटर, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आते ही हैं, और बच्चे पता नहीं क्यों फिर भी गलती करते हैं इसमें। क्यों? क्योंकि समझते नहीं है, उसको रट रहे हो आप, प्रिंसिपल कंस्ट्रक्शन रटना नहीं है। क्या समझे भाई, डीसी मोटर में क्या काम है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर रहे हैं मैकेनिकल में। और अगर और अगर मैं बात करूं किसकी, जनरेटर की, तो पीछे देखो क्या बताया डेफिनेशन में, जनरेटर में mechanical energy is converted into electrical energy, यानी जनरेटर में ऑलरेडी हम मोशन करवा रहे हैं जनरेटर को, मैकेनिकल एनर्जी दे रहे हैं और उससे क्या ला रहे हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। उससे क्या ला रहे हैं भाई, इलेक्ट्रिकल एनर्जी। <coughs> क्लियर है कॉन्सेप्ट? क्या समझे भाई, इतना सा डिफरेंस है, इसको जरा जल्दी से नोट डाउन कर लो, डीसी मोटर की कहानी और जनरेटर की कहानी, ठीक है। तो नोट डाउन हो गया ये कहानी, समझ रहे हो ना, इलेक्ट्रिकल से मैकेनिकल, मैकेनिकल से इलेक्ट्रिकल, जनरेटर और मोटर में डिफरेंस। बोलो मैम इसको कैसे याद रखना है, मतलब हर चीज मैम ही बताते हैं ना। चलो चलिए आइए भैया, देखो ये मोटर है, ये इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल में कन्वर्ट करता है। जिसको ज़रूरत हो इस ट्रिक की वही यूज़ करे कृपया करके, क्योंकि नहीं तो एक ऐसा टाइम आएगा जब ट्रिक को याद करने के लिए भी मुझे ट्रिक देनी पड़ेगी। So don't make tricks for everything, but now motor and generator quite आपको सुनने में सिमिलर लगता है और याद करने में वो लगता है। तो देखो सिंपल सा एग्जाम्पल है, देखो मेरा नाम क्या है, बोलोगे मैम पलक है आपका नाम, तो मुझे कैसे बुलाओगे, पलक मैम बोलते हो। तो हम अच्छे से जब बात करें तो हम तो मैम कहते हैं, लेकिन कुछ लोग जो है बिल्कुल ही मस्त यूपी वगैरह से कैसे बोलते हैं, मेम बोलते हैं, मेम। तो यहाँ पे पलक मैम की जगह पलक मैम कर दो, है ना, सुना होगा कभी बोलते हुए मस्त एकदम देसी भाषा में अपन मैम कौन कहता है, मैम इज लाइक वेरी अच्छे से बोले तो पलक मैम, बट ऐसे ही बिल्कुल अपनी देसी भाषा में बुलाना हो तो कैसे बोलेंगे, पलक मैम। तो ये जो मैम है एम ई एम करके आप याद कर सकते हो इसको। So what does it stand for? M is basically motor. Sequence में याद करना, एम एम ई मत बना देना उसको, सीक्वेंस में याद करोगे तभी कहानी सही है। M stands for motor, E stands for electrical energy से कहाँ जा रही है, मैकेनिकल में। सिंपल सी बात है, फिर से बताऊंगी, जिसको याद नहीं होता है वही इस ट्रिक को यूज करे, जिसको ऑलरेडी याद हो गया वो ज़्यादा मेहनत ना करेगी, ट्रिक को याद कर रहे हैं भाई ऑलरेडी, वो तो वैसे काफ़ी आसान है, याद हो सकता है, but then who needs it you can take it. M E M से you can remember. Alright, चलो आगे आते हैं, अब थोड़ी कहानी पढ़ते हैं यार, जनरेटर की बात करते हैं। When the current produced by a dynamo, dynamo क्या, generator, changes continuously in magnitude and periodically in direction several times in a second, the current is known as AC and the machine that produces it is called AC generator. तो अब दो कहानियां यहाँ पे आएगी, ac generator और dc generator की। तो उसको जैसे ही मैंने कहा, इस टॉपिक को समझने से पहले EMI बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। तो क्विकली से मैं आपको रिकॉल करवा देती हूँ किसकी कहानी, EMI की कहानी। देखो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में क्या स्टोरी पढ़ी थी हमने। <clears throat> यहाँ पे डिफरेंस एक था कि जैसे मान लो हमने एक कॉइल ले ली, ठीक है, एक हमने ऐसी कॉइल ले ली, आप ऐसा मान लो एक हमने जो है ये कॉइल ले लिया है। अब इसमें से क्या करवा रहे हैं हम, इसमें से क्या करवा, ये कॉइल ले लो या तुम ले लो सर्कुलर, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने ऐसी कॉइल ले ली, ठीक है, ये एक कॉइल है मान लो, ठीक है, कॉपर वायर से बनी कॉइल है, अंदर सॉफ्ट आयरन कोर है, ये कॉइल है, क्लियर है कि नहीं। नाउ इस कॉइल के पास जब मैं लेके आई हूँ एक मैग्नेट, ठीक है, ये नॉर्थ पोल, ये साउथ पोल, क्या याद कर रहे हैं मैम, EMI को याद कर रहे हैं, ठीक है। ये हमने एक कॉइल ले ली है, यहाँ पे एक मैग्नेट है। नाउ हमें करना क्या है, ये जो मैग्नेट है ना, इसको इसको एक बार कॉइल के पास लाना है, दूर ले जाना है, पास लाना है, दूर ले जाना है। करना क्या है, मैग्नेट का मोशन। अरे वर्ड याद आया कि नहीं, लास्ट सेशन में पढ़ा था ना, मैग्नेट को कराना है मोशन, यानी जब तक मैग्नेट चलेगा तब तक इस कॉइल में कुछ हरकत होगी। बोलो मैम हरकत कैसी, तो देखो बेटा मेरे यहाँ पे एक कहानी देखो, यहाँ को हमने इस कॉइल को ना कनेक्ट करके रखा था एक गैल्वेनोमीटर से। गैल्वेनोमीटर क्या होता है, galvanometer is basically a device जो कि करंट को डिटेक्ट करता है। यानी अगर किसी भी वायर से करंट बह रहा है और उससे गैल्वेनोमीटर कनेक्टेड है, तो इसकी ये जो नीडल है ना, जैसे कंपास की नीडल होती है वैसे इसकी नीडल होती है, ये डिफ्लेक्शन शो करेगी। नॉर्मल स्टेट में ऐसी रहेगी, सीधी रहेगी, यानी अभी कोई करंट नहीं है, लेकिन जब करंट फ्लो करेगा तो राइट लेफ्ट ये डिफ्लेक्ट होगी। इतना काम है किसका, जी का। कौन जी, पार्ले जी नहीं, गैल्वेनोमीटर। ठीक है भाई, चलिए आगे आते हैं जी भाई, देखो ये है मैग्नेट, इतनी तो बात क्लियर थी। ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये फैराडे साहब कर चुके हैं एक्सपेरिमेंट। बोलो पलक मैम ले आई कोई नई चीज निकाल के, बिल्कुल नहीं भाई। ये जो है बहुत बड़े बड़े साइंटिस्ट ऑलरेडी काम कर चुके हैं, जिनका नाम है माइकल फैराडे। माइकल फैराडे की एक्सपेरिमेंट बात कर रही हूँ मैं। छः साल, छः साल तक उन्होंने इतनी मेहनत करी थी, इतने एक्सपेरिमेंट किए थे। बोलो मैम छः साल बाद ही रिजल्ट आया? नहीं, पता है हुआ क्या, छः साल तक वो कोशिश कर रहे थे। क्या कोशिश? कि यार अगर करंट के होने से मैग्नेट पे फोर्स पड़ता है, हमने शुरू में क्या देखा था, करंट पास कर रहे थे तो मैग्नेट को, मैग्नेट में डिफ्लेक्शन आ रहा था, हरकत हो रही थी भाई, है ना। तो अगर करंट मैग्नेट पे फोर्स लगाता है तो क्यों ना ये बात भी तो सही होगी, अगर लॉ की बात हम करें, every action has an equal and opposite reaction, तो मैग्नेट क्यों शांत बैठेगा? मैग्नेट भी तो इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्स लगाएगा करंट पे। अरे समझ रहे हो कि नहीं? अगर करंट मैग्नेट पे फोर्स लगाएगा, ये बात तो पहले हो गई थी प्रूफ, तो मैग्नेट क्यों शांत बैठेगा? तो ना मैग्नेट शांत बैठा ना माइकल फैराडे, वो भी ये सोचने सोचने में इतने एक्सपेरिमेंट्स किए, छह साल तक किए, लेकिन परेशान हो गया, रिजल्ट ही नहीं निकल रहा। तो पता है उन्होंने क्या किया? उन्होंने एकदम से जो है ये कहानी, क्या कहानी करी, उन्होंने एकदम से इस मैग्नेट को जो है नीचे फेंक दिया। कहाँ नीचे फेंक दिया? अरे बोलोगे कहाँ नीचे फेंक दिया मैम? यहाँ पे इधर ये जो कोर रखा था ना, कॉइल रखा था, सॉरी कॉइल रखा था, इसके अंदर सॉफ्ट आयरन कोर है, इसके ऊपर गिर गया और एकदम से गैल्वेनोमीटर में दिखने लगा क्या, डिफ्लेक्शन। डिफ्लेक्शन दिखा, फिर रुक गया। इन्होंने कहा कुछ तो हरकत हुई है भाई। तो फिर इन्होंने क्या करा, ही जस्ट टुक दैट मैग्नेट और उसको जो है वहां पे मोशन कराया, कॉइल के आसपास उन्होंने मोशन कराया। मोशन यानी आगे पीछे, आगे पीछे। और मैं आपको एक बात बता दूं, ये आगे पीछे आगे पीछे करने का अभी रिजल्ट मिलेगा। आगे पीछे मतलब मैग्नेट को मोशन में रखना, शांत मत रखना। तो बोलोगे मैम आगे पीछे से क्या होगा? तो बेटा मैग्नेट से क्या निकलती है, पूरे चैप्टर में क्या पढ़ा है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, उसकी फील्ड होती है, फील्ड लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं, हाँ कि ना, समझ रहे हो? तो ये कौन सा पोल है, ये है नॉर्थ पोल। तो नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कहाँ दिखती है जाते हुए? बोलोगे मैम बाहर निकलती हुई। बेसिक कॉन्सेप्ट याद है कि नहीं? क्विकली से रिकॉल करो भाई, मैग्नेट का बेसिक कॉन्सेप्ट याद करो। क्या था बेसिक कॉन्सेप्ट? कि अगर हम ऐसा कोई एक बार मैग्नेट अपन ले लें, ठीक है भाई, एक बार मैग्नेट अपन ले लेते हैं, ये है यहाँ पे नॉर्थ पोल, ये है यहाँ पे साउथ पोल, ओके। तो क्या देखने को मिलता है कि जितनी भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है, जो कि मैग्नेटिक फील्ड को, ये इमेजिनरी फील्ड लाइंस है, मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करती हैं, ये जो है नॉर्थ पोल से बाहर आती हुई दिखती हैं।
मैग्नेट के बाहर ऐसे कुछ आती हुई दिखती है, ये देखो यूं, और कहाँ जाती हुई दिखती है? साउथ पोल की तरफ, आउटसाइड दी मैग्नेट। बार बार मेरी बात को सुनना है ना, आउटसाइड दी मैग्नेट, ये तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। यानी ऐसे साउथ पोल से अंदर आती हुई दिखती है एंड नॉर्थ पोल से बाहर जाती हुई। तो ये याद आया किसकी कहानी है ये भाई, या साउथ पोल से कहीं भी आए अंदर आ रही है, ठीक है। किसकी कहानी है ये? मैग्नेट की कहानी है, फील्ड लाइंस की कहानी है। तो देखो बेसिक कॉन्सेप्ट्स भूला मत करो, हमेशा याद रखा करो। अब मैं किसकी बात कर रही थी, देखिए <clears throat> हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, अब ये मैग्नेट का बेटा नॉर्थ पोल है तो हर जगह सेम वैलिड होगा, ऐसा नहीं है ये वाले मैग्नेट के साथ कोई नाइंसाफी हो जाए। तो इसमें भी सेम बात है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बाहर आएंगी। देखो बेटा ये आई एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, ठीक है। फिर यहाँ से भी आई एक, दो, ऐसे ऐसे लाइनें बाहर आ गई। क्लियर है? देखो ये फील्ड लाइंस मान लो इतनी बाहर आ रही हैं, तो ज़रा मेरे साथ इन फील्ड लाइंस को गिनना तो सही जो कि कॉइल से पास कर रही है। तो ये है एक, ये है दो, देखो यहाँ से पास कर रही है ना कॉइल से, one two three four five, alright, five field lines pass कर रही हैं कॉइल से। ये तो जब मैग्नेट पास था। अब जब मैग्नेट को, अब ध्यान से सुनना, अब जब मैग्नेट को मैं लेके गई पीछे, मैग्नेट को मैं कहाँ लेके गई, पीछे लेके गई, तो क्या होगा? बोलोगे मैम मैग्नेट दूर हो जाएगा। कितनी बच्चों जैसी बात है मैम कि आप अगर दूर लेके जाओगे तो मैग्नेट दूर हो जाएगा। बिल्कुल अच्छी बात कही यार, सही बात है। तो अगर मैग्नेट दूर होगा इसका मतलब क्या कि जो फील्ड लाइंस क्रॉस कर रही थी, अरे पास है मैग्नेट, मान लो ये कॉइल है, मान लो ये कॉइल है, ये पास है मैग्नेट, यहाँ से जो है चार लाइन गुजर रही है, इतना पास है मैग्नेट, चार लाइन गुजर रही है। जैसे ही मैग्नेट दूर जाएगा तो फील्ड लाइंस जो है वो कॉइल से कम गुजरेंगी, कम क्रॉस होते हुई निकलेंगी, हाँ कि ना? देखो भाई ये देखो, पहले कितनी निकल रही थी, पाँच छः देखी थी कि नहीं? अरे पहले पाँच छः देखी थी कि नहीं? अब कितनी हो गई फील्ड लाइंस, एक दो तीन चार। और दूर लेके जाऊंगी और कम होंगी, और पास लाऊंगी और बढ़ेगी। हमें सिर्फ दूर पास दूर पास करना है। और इसको करने से मैम हो क्या रहा है इतना तो बताइए बेटा। जब ये मैग्नेट मोशन कर रहा है ना, रिलेटिव मोशन हो रहा है, तो उसमें ये जो गैल्वेनोमीटर है इसकी नीडल डिफ्लेक्ट करने लगी, इसकी नीडल जो है right left right left deflect करने लगी। और अगर गैल्वेनोमीटर की नीडल डिफ्लेक्ट करे तो किसके होने की जो है बात होती है, बोलोगे मैम करंट। और ये करंट जो है किसी बैटरी से नहीं आया है भाई, ये करंट किसी बैटरी से नहीं आया है, ये कॉइल के अंदर से इंड्यूस हुआ है। इसके अंदर की जो है भाई आत्मा जग गई और इसके अंदर से जो है करंट इंड्यूस हुआ है। That is why this current is known as induced current and so the name electromagnetic induction. Induction word कहाँ से आया? Induced current.
इंड्यूस्ड करंट है, पोटेंशियल डिफरेंस होगा और उसी पोटेंशियल डिफरेंस को हम कहते हैं इंड्यूस्ड वोल्टेज। खैर इंड्यूस्ड वोल्टेज की कहानी हायर क्लासेस की है। तो ये कॉन्सेप्ट किसका है? ईएमआई का। ईएमआई मैं रिकॉल करवा रही हूँ क्योंकि इसके बिना जनरेटर पढ़ना तो मतलब स्टूपिडिटी है भाई, पढ़ ही नहीं पाओगे। जब ये कॉन्सेप्ट इसी प्रिंसिपल ईएमआई के प्रिंसिपल पे बेस्ड है जनरेटर, ये आपको बहुत अच्छे से याद करना है, एग्जाम में भी यही लिख के आना है। तो ये ईएमआई की कहानी है। ईएमआई में हो क्या रहा है, कहीं भी आप पूरा सेटअप देखोगे, कहीं भी हमने कोई सेल नहीं लगाई, कोई बैटरी, कोई ऐसा एक्सटर्नल सोर्स नहीं लगाया जिससे करंट मिले। ओनली मैग्नेट के मोशन से, चाहे तो मैग्नेट का मोशन कराओ, बात मेरी ध्यान से सुनना, मैग्नेट का मोशन कराओ या फिर इस कॉइल को घुमा दो, कुछ ना कुछ मोशन होना चाहिए। अच्छा बोलो मैम उससे फर्क क्या पड़ रहा है, मोशन ही क्यों? क्योंकि हमारा मेन पर्पस है change in magnetic field lines का मैग्नीट्यूड, यानी मैग्नेटिक फील्ड जो है वो बदलती रहनी चाहिए, चाहे 10 हो चाहे 0, 0 भी चलेगी, लेकिन कंटिन्यूसली चेंज हो। 0 हो उसके बाद 4 हो जाए, उसके बाद फिर से 0 हो, फिर से 10 हो जाए, but it should change continuously. और इससे रिलेटेड एक और वर्ड पढ़ा था हमने, मैग्नेटिक फ्लक्स करके। आई होप याद हो अगर आपको तो बहुत अच्छी बात है। सिंपल वर्ड है, हायर क्लासेस के लिए है, लेकिन ये यूज कर लिया जाता है, कुछ भी नहीं है। Magnetic flux, basically magnetic flux मैं आपको समझाऊं अगर, तो मान लो ये एक एरिया है, इतना एरिया है, ठीक है। देखो ये एक पर्टिकुलर कॉइल है, इस पर्टिकुलर कॉइल का जितना एरिया है उतने एरिया से कितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्रॉस कर रही है, उसे ही बेटा हम क्या कहते हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स कहते हैं। क्या कहा मैंने? मैग्नेटिक फील्ड है, यहाँ कोई मैग्नेट है मान लो, है ना, यहाँ पे आप कोई भी मैग्नेट मान लो, ठीक है, नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है उसका, ठीक है। अब इस मैग्नेट से क्या आ रही है, इस मैग्नेट से फील्ड लाइंस आ रही हैं। फील्ड लाइंस किसी पर्टिकुलर एरिया को क्रॉस करेंगी। जैसे बेटा ये इतना बड़ा सर्कल दिख रहा है, इससे कितनी लाइंस क्रॉस करी, 1 2 3 4 5, तो ये इसका मैग्नेटिक फ्लक्स हो गया। फॉर इंस्टेंस मान लीजिए कि यहाँ पे एक छोटा सा कॉइल है, ये छोटा सा कॉइल है, तो इससे कितनी फील्ड लाइन क्रॉस कर पाएंगी, 1 2 3, तो देखो इसका फ्लक्स कम हो गया, 1 2 3, इसका फ्लक्स कम हो गया। तो फ्लक्स समझना कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। वाई? बिकॉज ऑलरेडी हम फील्ड एंड फील्ड लाइंस पढ़ चुके हैं। तो विच मीन्स ईएमआई की मेन फंक्शनिंग किस पे है, क्या कर रहे हैं हम, बिना किसी बैटरी के करंट इंड्यूस कर रहे हैं। मैग्नेटिक और कॉइल के बीच में रिलेटिव मोशन होना चाहिए और मेन पर्पस है चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड या चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स आप लिख सकते हैं। ईएमआई की वर्किंग क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए। ये बात समझे कि नहीं? बिल्कुल क्लियर है। तो अब आइए, अब हम बात करते हैं finally AC and DC generator की। When the current produced by a dynamo or a generator Changes continuously in magnitude and periodically in direction several times in a second, the current is known as alternating current, जिसे हम AC कहते हैं। ऑल्टरनेटिंग करंट और डीसी में फर्क क्या होता है? एसी में जो है दोनों चीजें बदलती हैं। कौन सी दोनों चीजें? एक तो मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड यानी उसकी वैल्यू। <clears throat> मान लो अभी एक एम्पियर है, फिर पाँच हो गया, फिर पंद्रह हो गया, फिर बीस हो गया, फिर दस हो गया, ऐसे ऐसे कंटिन्यूसली। मैग्नीट्यूड मतलब क्या? मैग्नीट्यूड वर्ड यूजुअली बच्चे समझ ही नहीं पाते हैं, क्योंकि मैग्नीट्यूड क्या होता है साइंस में वैल्यू नहीं लिखते, बोलते हैं मैग्नीट्यूड। तो मैग्नीट्यूड वर्ड को समझो पहले, तो वैल्यू उसकी बढ़ती घटती रहेगी। एंड दूसरी चीज, एसी में क्या क्या चेंज होता है? एसी में एक तो आपका बेटा बदल रहा है मैग्नीट्यूड, एंड दूसरा जो बदलेगा दैट इज डायरेक्शन, यानी कंटिन्यूसली करंट का मैग्नीट्यूड भी बदल रहा है और डायरेक्शन भी। यानी अभी अगर क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है, फिर एंटी क्लॉकवाइज, फिर क्लॉकवाइज। घड़ी की सुई देखते हो ना कैसे घूमती है, पहले ऐसे, पर घड़ी तो एक ही जगह घूमती है, क्लॉकवाइज ही घूमती है। बट किसके केस में? एसी के केस में पहले ऐसे घूमेगा करंट, फिर ऐसे घूमेगा, फिर ऐसे, तो यानी मैग्नीट्यूड भी बदल रहा है और डायरेक्शन भी बदल रहा है। तो उस करंट को सिंपल लैंग्वेज में what will you say? You will say it is an AC. AC यानी अरे भाई एयर कंडीशनर नहीं लिख के आना, वो अलग है, वो तो एसी है, वो अलग मशीन है, ये करंट की बात है, ऑल्टरनेटिंग करंट। और जो मशीन है, जो मशीन एसी प्रोड्यूस करती है, जनरेट करती है, उसे हम कहते हैं ac generator. क्लियर है? तो डीसी तो और भी सिंपल है यार। When the current produced by a dynamo does not change in direction and magnitude, जब करंट स्टेबल रहेगा ना बेटा, मैग्नीट्यूड बदल रहा है ना डायरेक्शन, बिल्कुल शांत इंसान है वो, ज़्यादा हरकत ही नहीं है उसमें, तो उस करंट को हम क्या कहते हैं? डीसी। डीसी यानी डायरेक्ट करंट, और वो मशीन जो डीसी प्रोड्यूस करे उसे कह दो डीसी जनरेटर। कोई दिक्कत है कि नहीं? ईएमआई समझ गए, जनरेटर की डेफिनेशन समझ गए हो, ac and डीसी होता क्या है ये समझे हैं, वर्किंग को हम आगे देखेंगे। तो आइए भाई, आइए मेरे साथ आगे। Thus, an electric current which changes its direction, यानी पोलैरिटी जो अपनी बदलता है, after a certain interval of time is called an alternating current. Most of our electric energy, ध्यान से सुनिएगा, जितनी भी अपनी इलेक्ट्रिक एनर्जी रिक्वायरमेंट्स है are met by AC which is generated by the power, power plants, hydroelectric, thermal and atomic. यानी आपके घर में जो करंट आता है भाई वो एसी करंट होता है। क्यों? क्योंकि यार आपने देखा है घर में कितने अप्लायंसेज है आपके घर में, या फिर हमारा ये देख लो भाई सेटअप में बोर्ड है अलग, लाइट है अलग, कैमरा अलग है, सबकी अलग अलग रिक्वायरमेंट्स हैं। घर में टीवी है, फ्रिज है, और जो है लैपटॉप का आपको चार्जिंग पे लगाना है, कितनी एक्स वाई जेड चीज़ें हैं। अब सबकी रिक्वायरमेंट्स अलग अलग है करंट की, तो एसी ऑल्टरनेटिंग करंट है, बदलता रहता है। तो यानी जितनी भी हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स है वो सब किससे मेट होती है? एसी से, ऑल्टरनेटिंग करंट से मेट होती है।
क्लियर है? चलिए छोटी मोटी बातें हैं यहाँ पे फ्रीक्वेंसी ऑफ AC वगैरह की, तो उसको भी जल्दी से ले लेते हैं। <clears throat> फ्रीक्वेंसी वर्ड क्या होता है? फ्रीक्वेंसी को आज सिंपल लैंग्वेज में समझ लो, ये दो लाइनें हैं आपको इजीली फ्रीक्वेंसी समझा देंगी। Frequency is the number of cycles completed by the AC in 1 second is called frequency of AC. यानी साइकिल मतलब क्या, जैसे मान लो एक यहाँ पे पॉजिटिव साइकिल, यानी एक बार क्लॉकवाइज फ्लो किया, आसान भाषा में बता रही हूँ, एक बार क्लॉकवाइज फ्लो किया, एक बार एंटी क्लॉकवाइज, तो उसे हमने क्या कह दिया, एक पूरी साइकिल। जैसे बायोलॉजी में हम क्या देखते हैं, वाटर साइकिल देखते हैं, नाइट्रोजन साइकिल, यानी एक बार यहाँ समुद्र से पानी उठा, बादल बना, फिर बारिश बन के फिर से समुद्र में आ गया, ये एक साइकिल कंप्लीट, फिर ऐसे ही दूसरी साइकिल कंप्लीट। तो सिमिलरली AC में भी क्या है, AC का काम क्या है, डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड दोनों बदलते हैं। तो भाई एक बार AC ने क्लॉकवाइज में फ्लो किया, एक बार एंटी क्लॉकवाइज, तो वो कंप्लीट होके क्या हो गई, उसकी पूरी साइकिल हो गई। समझे कि नहीं? तो what is frequency? The number of cycles completed by the AC in 1 second. और ये किसमें बात है, एक सेकेंड की बात है। That is known as frequency of alternating current. The frequency of AC in India, ये आप याद रख सकते हैं, is 50 hertz, which means that AC changes its polarity after 100 seconds. यानी ten hundred times per second में जो है पोलैरिटी बदलती रहती है, समझ रहे हो? पर सेकंड में 100 बार पोलैरिटी बदलना, यानी कितनी फास्टली वो ऐसे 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 क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज चलता रहता है। As it completes one cycle, that is from positive to negative, ऐसे भी कह सकते हो positive to negative, negative to positive. Okay, तो कितनी है, 50 हर्ट्ज है नॉर्मल, आप नॉर्मली आप इसको याद रख सकते हो। चलिए अब फ्रीक्वेंसी का एक छोटा सा ग्राफ है, क्योंकि यूजुअली ग्राफ पूछ लिए जाते हैं। <coughs> तो करंट और टाइम के बीच में एक ग्राफ है। देखो एक यहाँ पे साइकिल हुई पॉजिटिव, है ना, ऊपर वाला ऐसा बनाया है हमने, एक हो गई पॉजिटिव, नीचे यहाँ पे ले आओ, एक हो गई नेगेटिव। तो बेटा सिर्फ इसको मत ले लेना, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों को मिला के पूरी एक साइकिल कंप्लीट होती है, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक कंप्लीट हुई पूरी एक cycle, that is basically known as a frequency. तो ये पहली वाली तो हो गई AC की फ्रीक्वेंसी। मुझे ज़रा बताओ ये जो नीचे दिख रही है ये किसकी फ्रीक्वेंसी है, जल्दी से कहाँ बताओगे, कमेंट सेक्शन में बताओ। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। अगर ये ऊपर वाली AC Alternating Current की फ्रीक्वेंसी है, तो ये जो डायग्राम बी है ये कौन से करंट की फ्रीक्वेंसी है जो बिल्कुल ही स्ट्रेट लाइन जा रही है, जो बिल्कुल ही स्ट्रेट लाइन जा रही है, जो बता रही है with time the current is not changing. क्या समझ रहे हो, ये आई और टी का ग्राफ है। तो अगर ये स्ट्रेट लाइन जा रही है, it is showing that with time current नहीं बदल रहा, तो ये कौन सा करंट होता है, अभी हमने पढ़ी थी बात, tell me in the comment section quickly. चलिए आगे आते हैं।
Further, an electric current which flows in the same direction is called direct current. यानी डायरेक्ट करंट क्या होता है, जो एक ही डायरेक्शन में चलता है, that is DC. Polarities of DC are fixed. The current supplied by a cell or a battery is DC. The current time graphs और ac and dc वो हमने ऑलरेडी देख लिए। अब एक चीज़ और याद रखना, जो सेल या बैटरी आप यूज़ करते हैं, जो सेल या बैटरी आप यूज़ करते हैं, यूजुअली, um, टेलीफोन के रिमोट्स में हम सेल्स यूज़ करते हैं या फिर बैटरीज जो यूज़ होती हैं, वो सब बेसिकली होता है डायरेक्ट करंट। उसमें करंट बदलता नहीं है, क्योंकि मतलब आपको पता है कि आपका ये रिमोट है तो उसमें इतना ही करंट चाहिए, तो उसमें फिक्स्ड रहता है डायरेक्ट करंट। डीसी यानी क्या, एक फिक्स्ड करंट निकलेगा, ना ज़्यादा ना कम, ना ज़्यादा ना कम, फिक्स करंट निकलेगा विद टाइम। तो ये हमेशा याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इन अ सेल और इन अ बैटरी, सेल या बैटरी में जो करंट यूज होता है वो कौन सा करंट है, DC, that is direct current. Clear है? हम्म, चलो भाई, मेंटोस जिंदगी क्लियर है बिल्कुल। चलिए <clears throat> मुझे लग रहा है मेंटोस खाने से ही गला ऐसा हो गया, कोई बात नहीं, आओ आगे। चलिए, advantages of AC over DC, few points जिसपे क्वेश्चंस आ जाते हैं कभी-कभी कि यार एसी और डीसी का क्या एडवांटेज डिसएडवांटेज है। तो देखो, एसी का डीसी पे एडवांटेज क्या है, यानी ये पॉइंट बताता है कि एसी कैसे सर्वश्रेष्ठ है, यानी एसी डीसी से बेटर कैसे है। तो पहली बात, with the help of a transformer AC at any desired voltage can be obtained. ये सबसे बेहतरीन बात है, यानी ट्रांसफार्मर की मदद से जितना भी हमें एसी चाहिए, मान लो कोई अप्लायंस है उसको 10 एम्पियर करंट चाहिए, कोई अप्लायंस को 30 चाहिए, किसी को 2 चाहिए, तो ट्रांसफार्मर की मदद से हम एसी से वोल्टेज को अपना सेट कर सकते हैं। Next, the power wastage in AC transmission is almost negligible and as such the cost of transmission is low. यानी एसी में जो है पावर वेस्टेज काफ़ी कम होता है और अगर ऐसा हो भी जाए तो ट्रांसमिशन का कॉस्ट भी काफ़ी कम होता है। Number 3, AC can be controlled using a choke coil and the energy loss is very small, whereas DC can be controlled only by using ohmic resistance which involve huge energy loss in the form of heat. तो एसी को आप आसानी से कंट्रोल कर सकते हो चोक कॉइल की मदद से। डीसी के लिए जो है आपको ओमिक रेजिस्टेंस जो हमने पढ़े थे, रेजिस्टर्स की बात कर रही थी हमने इलेक्ट्रिसिटी में, वो यूज़ करते हैं। और हमें पता है यार इन सबसे कितनी ज़्यादा एनर्जी लूज होती है। करना क्या है, हमारा गोल क्या है, एनर्जी बचाए रखना, ताकि जो है हमारी फ्यूचर जनरेशन्स भी यूज़ कर सके। Point number 4, when required AC can be change to DC. AC DC में बदल सकता है और यही वर्किंग जो है, यही वर्किंग यूज़ की जाती है घरों में। यानी मान लो आपके घर में टीवी है, बिल्कुल होगा है ना, टीवी वगैरह है या कोई भी डिवाइस हो, कोई भी इलेक्ट्रिकल डिवाइस हो, है ना, या आपने कभी देखा ही हो, तो उस डिवाइस में मैंने क्या कहा, घरों में करंट कौन सा आ रहा है भाई, एसी। एसी करंट आया आया तैरता हुआ बढ़िया आया, टीवी में जैसे ही गया, टीवी अपने लिए, टीवी अपने लिए एसी करंट को डीसी करंट में बदल देती है, तो एसी आराम से डीसी में कन्वर्ट हो सकता है। Fifth, AC machines are very stout and durable and do not need much maintenance. ओ भाई ये एयर कंडीशनर वाला एसी नहीं है। Alternating Current की बात करें कि एसी Alternating Current से जो मशीन्स चलती है काफ़ी ड्यूरेबल होती है और उनमें ज़्यादा मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी आसान पॉइंट से ज़्यादा इनमें दिमाग मत लगाना अपना, सिंपली इन्हें समझो, ठीक है। चलिए अब एडवांटेजेस की बात है, लाइफ में कहीं प्रोज होते हैं तो कॉन्स तो होते ही हैं, तो अगर एडवांटेज है तो डिसएडवांटेज तो ज़रूर ही होगा। तो नाउ हम देखेंगे कि एसी का डिसएडवांटेज क्या है भाई, एडवांटेज तो देख लिए। तो point number one, AC is more dangerous than DC as it attracts a person towards it, whereas DC repels. AC gives serious shock to a person as compared to DC. Alternating current, current बदलता रहता है, इसकी वजह से जो है ये पर्सन को अपनी तरफ, किसी भी इंसान को अपनी तरफ ये करंट अट्रैक्ट करता है। और बेटा जितने भी शॉक्स आप देखते हो ना, इलेक्ट्रिक शॉक से लोगों की, अ, डेथ हो जाती है या ऐसे सीरियस इंजरीज आ जाती है, that is because of AC current. DC current को इतना, मतलब डीसी करंट लगता है, ऐसा नहीं करंट लगेगा नहीं, लेकिन उससे इतना सीरियस शॉक नहीं आता है as compare to AC current. तो इसका भाई सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। Point number two, AC can not be used for electroplating, electroplating, electrotyping, ये सारी जितनी प्रोसेसेस होती हैं उन सब में एसी करंट यूज़ नहीं किया जाता, लेकिन डीसी यूज़ हो सकता है। क्यों? क्योंकि इसमें एक स्टेबल करंट चाहिए आपको, चेंजिंग करंट नहीं चाहिए होता है इन वर्क्स में। ओके, तो सिंपल से पॉइंट्स थे कुछ। चलिए अब शुरुआत करते हैं फाइनली जिस टॉपिक का इंतजार था भाई, पूरी कहानी। तो देखो शुरुआत में बोलो मैम इंट्रोडक्शन या ये सब चीज़ें पढ़ना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि बेटा वर्किंग उसी पे बेस्ड है। ऐसा नहीं है जल्दी किया करो काम पर जल्दबाजी नहीं। तो ac generator की शुरुआत करेंगे, बिल्कुल राइटिंग के हिसाब से भी हम देखेंगे कैसे प्रिंसिपल कंस्ट्रक्शन पढ़ना है एंड उसकी वर्किंग को भी जो है हम अपनी तरीके से समझेंगे। So let's begin with AC alternating current generator, and आप अपने नोट्स भी बना सकते हैं साथ में। चलिए, an AC generator converts mechanical energy into electrical energy. ये स्टोरी शुरुआत में ही मैंने आपको बता दी। जनरेटर का काम ही क्या है, मैकेनिकल काइनेटिक मोशन वाली एनर्जी को किसमें बदलना, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलना, ताकि करंट मिल सके। अब सबसे पहला प्रिंसिपल जान लो इसका, तो प्रिंसिपल चाहे एसी हो चाहे डीसी हो, बेस्ड किस पे है जनरेटर का प्रिंसिपल, ईएमआई पे। तो principle whenever in a closed circuit, whenever, अब ऐसा नहीं है कि बेस्ड ऑन बेस्ड ऑन ईएमआई लिखा है और बोलो मैम हो गया काम। नहीं भाई, बेस्ड ऑन उनको कैसे पता कि आपको ईएमआई पता है, आपको पूरा लिखना तो पड़ेगा। अब you can do one thing, after that you can write in bracket based on electromagnetic induction, but शुरुआत में आपको सारी चीज समझानी है। तो प्रिंसिपल यानी क्या, कौन से प्रिंसिपल पे ये वर्क करता है। सबकी लाइफ में कुछ उसूल होते हैं कि यार हम ऐसे काम करेंगे, यानी हम सुबह इतनी बजे उठेंगे, अपनी फैमिली को इतना टाइम देंगे, तो वैसे ही इन मशीन्स के भी कुछ उसूल है। तो ac generator का प्रिंसिपल क्या है, whenever in a closed circuit, ध्यान से सुनना, whenever in a closed circuit the magnetic field lines change, magnetic field lines change, या आप मैग्नेटिक फ्लक्स भी कह सकते हो, पर आप कोशिश करो 10th क्लास में हो तो फील्ड लाइंस ही लिखोगे। Magnetic field lines change and induced current is produced. सिर्फ करंट कृपया करके मत लिखना। अरे भाई ये वही करंट होता बैटरी वाला, तो इसका नाम सिर्फ करंट नहीं होता, इंड्यूस्ड करंट है, क्योंकि करंट जो है वहीं से प्रोड्यूस किया गया है, कहीं से लाया नहीं गया है, बैटरी से नहीं लाए हैं, प्रोड्यूस किया गया है। तो whenever in a close circuit कह सकते हो या क्लोज्ड कॉइल कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। The magnetic field lines change and induced current is produced, that is, ये जो है कॉन्सेप्ट किसका है, ब्रैकेट में लिख सकते हो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। Very clear. अब जो है कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। कंस्ट्रक्शन में इसमें चार पार्ट होते हैं, पीछे डायग्राम अपन खुद बनाएंगे, अभी सिर्फ देख लो कैसा दिखेगा आपको कंस्ट्रक्शन इसका, कुछ इस टाइप का। पहले एक मिनट दो और इस डायग्राम को देखो, क्योंकि इसी की पूरी बात आएगी, है ना, क्योंकि नई नई चीज़ें होती हैं यार, वैसे बेसिक्स तो समझ आ जाते हैं, बट ये कुछ कुछ मशीन्स है तो इनको देखो आराम से। थोड़ा बहुत बोलोगे मैम डीसी मोटर जैसा दिख रहा है, बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ पे आके ना बेटा कहानी बदल जाती है। शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो आपको जो ये कॉइल दिख रहा है, <coughs> आपको क्या कॉइल दिख रहा है, इसका नाम हमने ईएमआई या इन सब में देख चुके हैं, आर्मेचर कॉइल कहते हैं इसे। क्या कहते हैं, आर्मेचर कॉइल कहते हैं। कुछ नहीं है, ये कॉइल काफी सिंपल है। बीच में जो है आयरन का कोर रख देते हैं। ये जो होता है सॉफ्ट आयरन का कोर होता है, जैसे सोलेनॉइड में भी हमने किया था, याद करो भाई, अरे याद करो, सोलेनॉइड में भी बीच में सॉफ्ट आयरन कोर और बाहर से जो है मान लो कॉपर के ऐसे वायर जो है इन्होंने लपेट दिए। अरे लपेट दो कॉपर के वायर, लो भाई, ठीक है। मान लो यहाँ पे कॉपर के जो है वायर ऐसे लपेट दिए, तो ये जो पूरी इस पूरा स्ट्रक्चर बनता है इसे हम कहते हैं आर्मेचर कॉइल, ठीक है। तो वैसा ही ये कॉइल यहाँ पे रखा हुआ है, कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं। चलिए अब यहाँ पे मैग्नेट रखे हैं नॉर्थ पोल और साउथ पोल। अच्छा, एक छोटा सा डाउट मुझे लगता है बच्चों को काफ़ी आता है और क्वेश्चन पूछते हो तो उसका आंसर मैं बता देती हूँ। कहता है मैम आपने एक चीज़ पढ़ाई थी कि मैग्नेट जो है it always exists as a dipole. Dipole यानी क्या, अकेला नॉर्थ पोल नहीं हो सकता, अकेला साउथ नहीं। जैसे यहाँ पे एक मैग्नेट है, नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है, ठीक है। मान लो किसी ने इसको बीच से काट दिया, ठीक है, तो नॉर्थ पोल यहाँ आ गया, साउथ पोल यहाँ आ गया, फिर भी कहीं ना कहीं से प्रकट होके ये ऑटोमेटिकली अपना भी साउथ जनरेट कर लेगा या अपना नॉर्थ जनरेट कर लेगा। बोलो मैम इसको बीच से काट दिया, फिर भी वही कहानी चलेगी। लेकिन यूजुअली डायग्राम्स में जो है आता है सवाल, समझ गई मैं, यही आता है सवाल कि यहाँ एक नॉर्थ बना देते हैं, यहाँ एक साउथ बना देते हैं। आप कहते हो डायपोल की तरह एग्जिस्ट करता है, तो बेटा मेरे जिसकी ज़रूरत थी वो यहाँ बनाया है, इसके पीछे ऑलरेडी है। अगर इस साइड नॉर्थ है तो उसके पीछे साइड साउथ पोल है उसका, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है, मोनोपोल नहीं होगा, डायपोल ही होगा। वो तो डायग्राम में ऐसे दिखाते हैं, हमारा मन करे तो हम पूरे डायग्राम को ऐसे भी बना सकते हैं। ऐसा कर दिया, इधर मैंने, इधर जो है मैंने बना दिया नॉर्थ पोल, यहाँ पे मैंने बना दिया पोल की कहानी हो गई भाई, क्लियर हो गई। चलो आगे आओ, अब आगे बढ़ो इस बात से, हो गया पोल की कहानी। फील्ड मैग्नेट देख लिया, आर्मेचर कॉइल देख लिया, आयरन कोर पता है, नामकरण करने में क्या ही दिक्कत है, A B C D E F G H, नहीं पूरी नहीं गानी है, ये हमने नेमिंग दी है जो आर्मेचर कॉइल है उसको ए बी सी डी ऐसे नाम दे देते हैं। अब मेन हीरो कौन आते हैं, देखो बेटा मेरे, एक अपन ने लिख लिया कॉइल, ठीक है बेटा, आर्मेचर कॉइल है ये। दूसरा है मैग्नेट, ठीक है। कंस्ट्रक्शन को रटना नहीं, पलक मैम क्या कहती हैं, ये जो डायलॉग है मुझे कमेंट सेक्शन में <laughs> सबका चाहिए, क्या रटना नहीं, कंस्ट्रक्शन को रटना नहीं, समझना है। समझोगे तो समझा पाओगे और लिख पाओगे। क्यों? क्योंकि डीसी जो मोटर हमने पढ़ा था या जो आगे आप डीसी जनरेटर देखोगे, फर्क क्या है देखो बेटा। बोलोगे मैम यहाँ पे भी गोल गोल रिंग्स तो दिख रही है, पहले भी कुछ रिंग्स याद आ रही थी, क्रैक्स की रिंग्स नहीं है ये, ठीक है, ये अलग रिंग्स है। समझो यहाँ पे जो गोल गोल रिंग्स हैं ये आधी रिंग्स नहीं है, ये पूरी की पूरी रिंग है। ये देख रहे हो ना थ्री डी में जब आप देखोगे तो ये पूरी एक रिंग है, ये पूरी दूसरी रिंग है, ring number one, ring number two, that is R one R two करके लिख रखा है। तो ये रिंग्स जो हैं इनका नाम क्या है, इन्हें कहते हैं slip rings. These are not slit rings नहीं है या स्प्लिट रिंग्स नहीं है, ये टूटी हुई स्प्लिट रिंग्स, स्प्लिट रिंग्स जो हमने देखी थी ये वो नहीं है, आधी टूटी हुई रिंग नहीं है, पूरी की पूरी रिंग है और इनका नाम है slip rings. I hope that is clear. और ये ब्रशेज आ जाते हैं यहाँ पे, जैसे वहां पे थे ब्रशेज वैसे भी यहाँ पे है brushes. These are basically carbon के ब्रशेज। ओके, दो ब्रशेज हैं। स्टोरी क्लियर है। कंस्ट्रक्शन यानी मेन इन चार चीजों से मिलके बनता है। क्या बनता है हमारा ये ac generator का जो आपको देखते हो वर्किंग समझने के लिए।
कहानी क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर है? बिल्कुल। उम्मीद करती हूँ कि अब जो है इसकी वर्किंग की शुरुआत कर सकते हैं हम। आइए, जब मैं वर्किंग पढ़ाऊँ तो एक चीज़ याद रखना, जब मैं वर्किंग पढ़ाऊँ तो पूरा कंसंट्रेशन इधर रखना, क्योंकि उसके बाद बेटा मैं दूंगी थ्योरी जो आपको लिख के आनी है, वो अगर सब्जेक्टिव हो थ्योरी लिख सकते हो, ऑब्जेक्टिव हो उस थ्योरी को पढ़ के सही आंसर टिक कर सकते हो। ओके, वही बात मैं बताऊंगी, लेकिन वर्किंग को अच्छे से सुनना, अच्छे से समझना अपनी भाषा में, देन इंग्लिश में तो अपन कन्वर्ट कर ही देंगे। चलिए देखो, सबसे पहली चीज़ क्या है, यहाँ पे कैसी कहानी है वो सुनना। यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, ये जो आर्मेचर कॉइल है, अब हमारी कहानी किस पे बेस्ड है यार, ईएमआई पे बेस्ड है। मतलब हमें क्या चाहिए, रिलेटिव मोशन चाहिए। कौन सा रिलेटिव मोशन? ये कॉइल, ये जो पूरा कॉइल है और मैग्नेट में बीच में। तो पहले ईएमआई पे हमने क्या देखा था, तब हम जो है मैग्नेट को आगे पीछे थोड़ी देर पहले ही बताया, मैग्नेट को मोशन करा रहे थे। यहाँ पे जनरेटर में, डायनामो में हम क्या करते हैं, जो कॉइल है ना, कॉइल को कैसे भी करके अच्छे से सुनना, चाहे तुम, अरे चाहे तुम you can hire a person, एक बंदे को नौकरी पे लगा दो कि यहाँ पे एक एक्सिल लगा हुआ है, ए एक्स एल ई एक्सिल लगा हुआ है, इसको पकड़ के तुम कॉइल को घुमाओ, मोशन में लाओ, या फिर इधर you can use water, आप यूज कर सकते हो, पानी का फोर्स यूज कर सकते हो, विंड का, हवा का फोर्स यूज कर सकते हो, जो भाई एक्स वाई जेड, मैंने कहा ना बंदे को भी लगा दो ड्यूटी पे, कोई दिक्कत नहीं है। But what you want, you want this coil in motion, ये कॉइल घूमना चाहिए, ये कॉइल हमें घुमाना है। अब आप जो भी चीज़ उसमें यूज करें, इधर you can use water, wind, <coughs> इनका फोर्स यूज कर सकते हो, कोई इंसान यानी manually you can also do it, but what you need to do, magnet वहीं का वहीं रहेगा, आपको जो है कॉइल को घुमाना है। तो क्यों? ताकि इनके बीच में एक रिलेटिव मोशन हो। रिलेटिव मोशन होगा तो फिर से आ जाओ उसी कहानी पे। कौन सी कहानी? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की कहानी। जब बेटा मैग्नेट पास और दूर जा रहा था, जब मैग्नेट पास आया फील्ड लाइन ज्यादा घुस रही थी अंदर, मैग्नेट दूर गया फील्ड लाइन कम घुस रही, कम घुस रही थी। ठीक है, बात को समझ रहे हो कि नहीं? क्या बोलना चाह रही हूं मैं कि जब मैग्नेट पास था तो ज्यादा फील्ड लाइन जा रही थी, दूर गया तो कम जा रही थी। नाउ इन दिस केस हम किसे घुमा रहे हैं? कॉइल को। तो कॉइल को घुमाने में सवाल आता होगा मैम कि मैग्नेट, मैग्नेटिक फील्ड लाइन, जब मैग्नेट तो वही है, वहीं का वही है, तो इस केस में फील्ड लाइन कम या ज़्यादा कैसे होगी? सवाल उठता है कि नहीं? उठाया करो भाई सवाल, तभी तो जवाब मिलेंगे। तो यानी अगर हम मैग्नेट को स्टेबल रखें और कॉइल को घुमाएं तब चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स कैसे आएगा? तो इसका काफी सिंपल सा एग्जांपल है, देखना मेरी बात ध्यान से देखना। ये मेरा हाथ है, इसको समझो कॉइल, इतना हाथ है इसको कॉइल समझो, अपने अपने हाथ को भी ले लो, ठीक है। अभी ये जो है अपना हाथ बिल्कुल सर्वश्रेष्ठ, बिल्कुल जगन्नाथ, इसकी बात समझो। देखो ये जो है ये हाथ को मैंने माना है कॉइल, ऑल राइट। अब अच्छे से देखना, यहाँ से आ रही है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, इसको जरा साइड में रखते हैं अपन। आ जाओ भाई, आ जाओ, अपना हाथ जगन्नाथ, बिल्कुल हाथों के खेल से यहाँ से सब समझा दूंगी मैं, ठीक है। ये कॉइल है, समझ रहे हो, ये कॉइल है, ये मैग्नेटिक फील्ड की लाइंस है, अच्छे से देखना, ये मैग्नेटिक फील्ड की लाइंस है, ये कॉइल है, ठीक है बेटा। ये कॉइल जब घूम रहा है, ध्यान से देखना, ये कॉइल जो है ऐसे घूमा तो इसके अंदर कितनी फील्ड लाइंस जा रही है, बोलोगे मैम ये चारों की चारों जा रही है, ठीक है। जब ये ऐसे घूमा तो थोड़ी कम फील्ड लाइन जाएंगी, ऊपर की दो तीन नहीं जाएंगी, बीच की जा रही है। जब ये पूरा ऐसे घूमा तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्रॉस ही नहीं करेंगी, जगह ही नहीं है, कहाँ से क्रॉस करें। फिर जब ये वापस घूमा तो क्रॉस करेंगी, ऐसे घूमा क्रॉस करेंगी, क्रॉस करेंगी मतलब थोड़ी कम करेंगी। देखो अभी यहाँ पे फुल क्रॉस कर रही है, चारों क्रॉस कर रही है, यहाँ पे दो करेंगी, यहाँ एक, यहाँ ऐसी पोजीशन आएगी जीरो। फिर से घूमेगा, फिर तीन क्रॉस करेंगी, फिर चार क्रॉस करेंगी, फिर तीन, फिर दो। ऐसे भी जो है क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चेंज हो रही है कि नहीं। पहले ज्यादा थी फिर कम थी, which means the magnetic flux is changing, magnetic flux भी बिल्कुल बदल रहा है। तो यहाँ पे भी वही कहानी है भाई, यही कॉइल को हम जब घुमा रहे हैं, अगर मैग्नेट स्टेबल है, आप कॉइल को घुमाओ तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है। और अगेन विधि का विधान क्या कहता है कि अगर there is a change in magnetic field या चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स, ये क्या है, डेल बी बनाया है मैंने, डेल मतलब चेंज से रिप्रेजेंट करते हैं, चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड। अगर ये आपको दिख जाए, है ना, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में बदलाव है, तो यानी क्या, करंट इंड्यूस होगा। इस केस में क्या होगा, करंट बेहतरीन तरीके से इंड्यूस होगा एंड इंड्यूस्ड करंट होगा। यही तो काम करना था हमें, जनरेटर से हमने जो है बढ़िया सा करंट बना लिया। अब बात मेरी ध्यान से सुनना मेरे मुन्ना, देखो बात मेरी ध्यान से सुनो। अब बोलोगे मैम ये सब कहानी तो आसान होती है, इतना अजीब सा कंस्ट्रक्शन क्यों होता है? तो स्लिप रिंग्स और ब्रशेस का मेन काम क्या है समझो। ये जो आपको दिख रही है ना, ये बीच में ऐसा पार्ट लगा रखा है, बेटा आप इमेजिन करो आपको इस चीज को घुमाना है, तो जब आप फॉर इंस्टेंस, फॉर इंस्टेंस चलो सवाल ये रहता है मैम डायरेक्ट क्यों नहीं लगा देते हो आप, है ना, मान लो कि डायरेक्ट क्यों नहीं लगा देते हो, तो मैं आपके इस सवाल का जवाब बिल्कुल यहाँ दूंगी, क्योंकि ऐसे सवाल आने चाहिए भाई, ये अच्छे सवाल हैं कि मैम डायरेक्ट क्यों नहीं लगा देते हैं। तो देखो बेटा, अगर ये आपका कॉइल है, है ना, ये आपका कॉइल है और आपने इसको डायरेक्ट जो है किससे लगा दिया, एक मान लो कोई बल्ब से लगा दिया, ठीक है। बल्ब क्यों, हमें बल्ब जलाना है, बल्ब के लिए हमको करंट चाहिए, तो हमने जो है <coughs> यहाँ मैग्नेटिक जो है हमने रखा है फील्ड, ठीक है, यहाँ मैग्नेटिक फील्ड रख देती हूँ, बिल्कुल पूरा वैसा ही सेटअप कर लेते हैं अपन, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पूरा वैसा ही सेटअप करके फिर मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। ये नॉर्थ ले लो यहाँ पे, ये साउथ ले लो यहाँ पे, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब देखो, इन दिस केस अगर इस कॉइल को मैं, इस आर्मेचर कॉइल को मैं घुमाती हूँ, है ना, इस आर्मेचर कॉइल को जो है मैंने घुमाया, तो बेटा ये जो वायर है ये उलझ नहीं जाएगी। कॉमन सेंस लगाओ ना, ये आर्मेचर कॉइल घूम रहा है, ये कॉइल घूम रहा है, तो ये पूरी वायर यहाँ की यहाँ उलझ जाएगी, वायर्स उलझ जाएंगी, तो कैसे करंट जाएगा, कैसे बल्ब जलेगा। तो ये सिंपल सेटअप लगाना आसान नहीं है, इसमें कोई यूज ही नहीं है। ऑन द अदर हैंड इसकी जगह क्या करते हैं, <coughs> जो पीछे अपन ने देखे स्लिप रिंग्स की मदद यूज होती है। कैसे, यहाँ पे एक स्लिप रिंग लगाया, नीचे आ जाओ, कहाँ पे एक स्लिप रिंग लगाया, यहाँ इधर आओ, देखो एक जो कॉइल है, चलो तुमको ढंग से दिखा देते हैं, एक जो कॉइल है और ये एक जो कॉइल है, ऐसे ऐसे करके इन्होंने क्या लगाए हैं, स्लिप रिंग लगाए हैं। हर एक स्लिप रिंग के एक ब्रश लगा दिया और यहाँ पे जो है अगेन इन्होंने बल्ब का कनेक्शन कर दिया to give current to it. तो ये क्या स्टोरी हो गई देखो, अब यहाँ स्लिप रिंग एस वन लगा दो, ये बी वन, ये एस टू, ये बी टू, ठीक है। इस केस में क्या स्टोरी चलेगी, <coughs> ठीक है, पॉइंट समझ आ रहा है कि नहीं। तो अब यहाँ पे <coughs> केस कैसा चल रहा है देखो, ये कॉइल है, काम क्या हो रहा है, इसको घुमाने का। देखो मैनुअली घुमा रहे हैं, यहाँ पे एक्सिल है, यहाँ पे हमने एक है राजू है भाई, उसको ड्यूटी पे लगाया है, ठीक है, उसको पगार भी दे रहे हैं हम, कोई दिक्कत नहीं है कि भाई तुम इस एक्सिल को पकड़ो और इसे घुमाओ, पर्पस है घुमाना, ठीक है, घुमाना तो पड़ेगा ही, अब चाहे कुछ भी करके। सो ये एक्सिल है, इससे पकड़ के ऐसे ऐसे नहीं घुमाते हैं। तो ये इसने घुमाना स्टार्ट किया भाई, क्या किया, घुमाना स्टार्ट किया, उसे घुमाओ, मोशन दो। तो जब मोशन देंगे ना <clears throat> तो ये स्लिप रिंग है, कैसी रिंग है, स्लिप रिंग है, आधी कटी हुई नहीं है। तो ये स्लिप रिंग लगाई इसलिए गई है ताकि जब ये ऐसे घूमे, जब ये ऐसे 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 घूमे तो वायर्स उलझ नहीं जाए, जैसे मैंने आपको बताया। एंड इन ब्रशेस का काम क्या है, इन ब्रशेस का मेन काम है कि इन स्लिप रिंग्स को लोड से जोड़ के रखना। लोड मतलब ज़्यादा लोड मत लो लोड पे कि भाई ये क्या चीज़ हो गई, लोड इन द सेंस कि जिस पर्पस के लिए आप इतनी मेहनत कर रहे हो, क्या चाहिए, करंट चाहिए ताकि मैम घर में बिजली आए, लाइट जल सके, बल्ब जल सके। तो ये बल्ब को जलाने के लिए तो इन दिस केस बल्ब हो गया लोड, आप कुछ और ले सकते हो, आप फैन ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो, लोड हो जाए, ठीक है। तो ब्रश का मेन काम क्या है, स्लिप रिंग्स को जोड़ के रखना। और स्लिप रिंग्स मेनली क्या है, ये आपके कॉइल से जुड़ी है ताकि ये बेटा अच्छे से गोल गोल घूम सके और वायर्स उलझे नहीं। तो कैसी स्टोरी चलेगी, यही स्टोरी चलेगी, रिलेटिव मोशन आएगा, करंट इंड्यूस होगा। पर ये जो करंट है कैसा होगा, ये करंट है ऑल्टरनेटिंग। अरे किसकी बात कर रहे हैं, ac generator की बात है।
AC की बात है तो करंट भी कैसा, AC है ना, करंट भी कैसा होगा, AC ऑल्टरनेटिंग। यानी अगर एक बार करंट घूम रहा है ऐसे, ऐसे मतलब क्या, एंटी क्लॉकवाइज, एक राउंड लिया उसने पॉजिटिव, दूसरा राउंड वो लेगा नेगेटिव, तो ऐसे जो है करंट यूं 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 चलता रहेगा, चेंज होता रहेगा in magnitude and in direction as well. This is basically AC generator की सिंपल सी कहानी। आप लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो, स्लिप रिंग्स का वर्क आ सकता है आपको पूछ के, ऐसे पूछ सकते हैं यूजुअली क्वेश्चन में कि स्लिप रिंग्स का क्या काम है, इन ब्रशेस का क्या काम है। तो सबसे पहले तो खुद समझ गए ना कि क्या काम है भाई, क्यों ऐसे ही इनको लगा दिया फालतू में, मैं पैसे वेस्ट करने थे। नहीं, क्या बताया मैंने बेटा, अगर ये नहीं होते, तुम घुमा रहे हो तो वायर्स नहीं उलझ जाती। करके देखना कभी घर में ऐसे ऐसे दो मिनट में तो ईयरफोन की वायर उलझ जाती है भाई, लेकिन उसको अलग से ऐसे आप जो है पिन लगा के रखो एक एक जगह तो नहीं उलझेगी। तो वैसे ही यहाँ ये स्टोरी है बेचारी कॉइल की, ये भी तो वायर ही है ना, अंदर सॉफ्ट आयरन कोर है, but then these are all copper wires, ठीक है। तो कहानी वही है, वायर उलझ जाएगी, इसलिए स्लिप रिंग और ब्रशेज लगा रखे हैं। मेरी एक बात बिल्कुल ध्यान से सुनना, डीसी मोटर जैसी काम मत कर देना या डीसी जनरेटर कि यार यहाँ स्लिट रिंग्स है और ये ब्रशेस बदल रहे हैं, नहीं, ये स्लिप रिंग यहीं के यहीं घूमेगी और ये वाली भी यहीं, यानी एस वन जो स्लिप रिंग है इट विल बी, ये किससे कांटेक्ट करेगी, बी वन ब्रश से, चाहे राइट घूमे या लेफ्ट घूमे, क्लॉकवाइज घूमे, एंटी क्लॉकवाइज, पॉजिटिव ले नेगेटिव ले, जैसा भी हो ये बी वन के साथ ही कनेक्टेड रहेगी। On the other hand S two जो स्लिप रिंग है ये बी टू के साथ ही जो है टच में रहेगी। बात समझे, इधर उधर कोई कहीं नहीं जा रहा है, सिर्फ जो है आपको कॉइल घुमाना है, that's it. Okay, I hope this point is very clear. चलिए, यही सेम डायग्राम है, ऐसी ही स्टोरियाँ पूछी जाती हैं, ये थोड़ा थ्री डी में है तो आपको समझ आएगा, ठीक है, क्लियर है बिल्कुल। और देखो आगे पीछे लगी हुई है, एक स्लिप रिंग कॉइल के एक एंड से जुड़ी है, ये लेफ्ट हैंड से जुड़ी है, ये राइट हैंड से जुड़ी है। ओके, चलिए पीछे आते हैं, इसकी स्टोरी को जरा पढ़ लेते हैं क्विकली। प्रिंसिपल तो पढ़ लिया था, चलो कंस्ट्रक्शन पे आओ। आर्मेचर, आर्मेचर ए बी सी डी नाम दिया था, also called the coil, consist of a large number of turns of insulated copper wire wound over a soft iron core. Question में आ जाता है कि आपने जो है आर्मेचर कॉइल वो कैसे बनाया है, तो हमेशा याद रखना आर्मेचर कॉइल कैसे बनता है, सॉफ्ट आयरन कोर प्लस किससे भाई, कॉपर वायर की इंसुलेशन से, ठीक है। कॉमनली इससे बनता है ज़्यादातर, ये बेटर रहता है। तो आए क्वेश्चन तो आपको यही टिक करना है। It revolves around an axle, जो मैंने आपको ऐसे ऊपर एक्सिल करके बनाया, between the two poles of a strong magnet. Armature clear है। चलो नेक्स्ट आते हैं फील्ड मैग्नेट पे।
The magnetic field is supplied by a permanent magnet in a small dynamo, also called as a magneto, and by electric magnet in case of a big commercial dynamo, usually called a generator. Okay, क्या बात कही है, छोटू सी बात है। देखो दो डिफरेंस होते हैं। कभी-कभी जब आपको छोटा डायनेमो चाहिए हो, बहुत ज़्यादा बड़ा वर्किंग नहीं हो उसकी, तो उसमें जो है आप क्या कर सकते हैं, उसमें जो है आप परमानेंट मैग्नेट लगा सकते हैं। लेकिन आपको अगर कमर्शियल यूजेस के लिए बोलते हैं ना कि जैसे बहुत बड़ी कंपनी है, उनको काफ़ी जगह सप्लाई करना है, है ना, या फिर ऐसे टाइप के टर्बाइन से बड़े-बड़े, तो उन सब में जो है क्या यूज़ किए जाते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज़ किए जाते हैं। ऑलरेडी हम इलेक्ट्रोमैग्नेट पढ़ चुके हैं, तो आई होप आपको कहानी पता होगी। दीज आर टेम्पररी मैग्नेट्स, तो उन्हें यूज़ किया जाता है एंड जिन्हें यूजुअली हम क्या कहते हैं, जनरेटर। बड़े कमर्शियल डायनामोस को जनरेटर कहते हैं, ठीक है, और छोटे वालों को मैग्नेटो कहते हैं। ओके <clears throat> चलिए यही स्टोरी थी। Third, slip rings, R one R two are two hollow metal rings held at different height. Metal की रिंग्स हैं, कहीं भी याद रखना, हाफ नहीं कहा है, टूटी हुई रिंग्स नहीं है, पूरी की पूरी रिंग्स हैं, ठीक है। Held at different heights, the end, the end of the armature coil is connected to ring 1 और दूसरा एंड जो है रिंग 2 से कनेक्टेड है। ये क्लियर हो गई। ब्रशेस, ब्रशेस कह लो या फिर स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट कह लो। मैंने अभी पीछे जब आपको समझा रही थी तो यही वर्ड कहा कि ब्रशेस का यूज क्या है, कॉन्टैक्ट में रखना, यानी आपका जो लोड है उसको किससे कॉन्टैक्ट रखोगे, स्लिप रिंग से, ताकि वो उसको कॉइल से कॉन्टैक्टेड रख सके। तो कहानी यही है, B one and B two are flexible metal plates और carbon rods, these are called brushes और स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट्स। अगर पूछ लिया जाए ब्रशेस किससे बने हैं तो बता सकते हो ऑप्शन में जो भी आए, मेटल प्लेट्स या कार्बन रॉड्स। ऑलराइट, चलिए आगे आते हैं। B1 is in constant touch with R1 and B2 is in constant touch with R2. It is with the help of these brushes that the induced current is passed on from the armature and the rings to the external circuit containing a resistance R and a galvanometer G. हो सकता है देखो इस सर्किट पे मैंने तो यार बल्ब बना दिया, आपका मन करे यहाँ करंट डिटेक्ट करने के लिए गैल्वेनोमीटर रख दो, लोड डिपेंड करता है। और क्या होगा, यहाँ से जैसे करंट आई, इंड्यूस्ड करंट पास हुआ है, ठीक है, तो ये ब्रशेस ही हैं, इन ब्रशेस की मदद से, ये ब्रशेस बेटा, ये जो सुबह उठ के ब्रश करते हो वो वाले ब्रश की बात नहीं है, ये कौन से ब्रशेस है, कंडक्टिंग ब्रशेस है, मेटल के बने हुए ब्रश हैं, इनसे करंट पास हो सकता है। तो अगेन जब घूमेंगे तो ये ब्रश नहीं घूमते हैं, ब्रश अपनी जगह पे ही रहते हैं। ये तो जो स्लिप रिंग्स है ये घूमते हैं, पर ये इनके साथ कांटेक्ट में रहते हैं। कांटेक्ट में रहेंगे तो क्या कहानी होगी, आराम से जो है करंट पास हो जाएगा आपके लोड के ऊपर। यानी अगर गैल्वेनोमीटर है तो बेटा वो डिफ्लेक्शन दिखाएगा, बल्ब है तो वो रोशनी देगा, पंखा है तो वो हवा देगा। ओके चलो भाई, तो यही कहानी यहाँ दी गई है। <clears throat> क्या यूज है, help of these brushes, induced current is passed on from the armature and the rings to the external circuit containing a resistance R and a galvanometer G.
Brushes are stationary, इस बात को भूलना नहीं, अगर चाहो तो भी नहीं भूल सकते कि ब्रशेस नहीं घूमेंगे। घूमने का काम बेटा किसका है? स्लिप रिंग्स का है। ब्रश अपनी जगह खड़े रहेंगे, वो सिर्फ कांटेक्ट, मतलब कांटेक्ट रखेंगे, स्लिप घूम रहा है उससे कांटेक्ट में रहेंगे। हाँ भाई ठीक है, देते जा करंट, देते जा, मैं पास कर रहा हूँ बल्ब को, ठीक है। <clears throat> चलो, brushes are stationary, that is these do not rotate with the rotation of the armature. बढ़िया वर्किंग, मैंने जैसा कहा भाई, जो अपन ने देसी लैंग्वेज में सुना उसे इंग्लिश में पढ़ना अगेन ज़रूरी है, बिकॉज एग्जाम में यही लैंग्वेज आती है, तो इससे भगा मत करो, फिर से बता रही हूँ। Okay, let's quickly read this. <clears throat> Rotated about an axis, the magnetic flux linked with the armature changes. Therefore, an induced current is produced in the armature. Now, A, let us suppose that the armature ABCD is rotating anti-clockwise so that the arm AD moves inwards and BC moves outwards. अब आती है कहानी किसकी, जो हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है, फ्लेमिंग्स का। <clears throat> फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल, फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल। चलो भाई आ जाओ, बोलोगे ma'am right hand rule, yes yes याद है हमें, पिछले ही सेशन में अच्छे से डिफरेंस समझाया था मैंने आपको फ्लेमिंग के राइट हैंड और लेफ्ट हैंड रूल में। तो बेटा मेरे, फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल कब यूज किया जाता है मैं आपको बताती हूँ। जब आपको, जब आपको तीन में से दो चीजें, कौन सी तीन, मैग्नेटिक फील्ड दिया हो, फोर्स, फोर्स या फिर मोशन कह सकते हो कि किस डायरेक्शन में घूम रहा है कॉइल, ये दिया हो, और अगर करंट निकालना हो तब आप क्या यूज करेंगे, फ्लेमिंग जी का राइट हैंड रूल। तो राइट हैंड जरा उठा लीजिए, अरे किसी को मारना नहीं है ना, भाई बहन रखे और बिल्कुल मार दिया, नहीं भाई, भाई, भाई बहन खड़े हैं और मार दिया, ऐसा मत करो भाई। आपको सिर्फ राइट हैंड को उठाना है, याद करना है कि यस मैम फ्लेमिंग्स का left hand rule, right hand rule हमें पता है। राइट हैंड रूल कब अप्लाई करते हैं, when you have already been told कि मैग्नेटिक फील्ड दिया है भाई, फोर्स, फोर्स यानी क्या, किस मोशन, किस डायरेक्शन में घूम रहा है कॉइल, और करंट निकालना है, तो राइट हैंड रूल अप्लाई करेंगे। <clears throat> क्लियर है? तो अपने राइट हैंड को जरा ऐसे 90 डिग्रीज पे खोल तो लो, जरा खोल लिया बिल्कुल। चलो इसकी एक ट्रिक बताई थी मैंने याद करने की, याद है? थंब, थंब से क्या रिप्रेजेंट करते हैं? थंब जो है यहाँ पे थंब, ये मैंने एम कैपिटल लिखा है बेटा, बी भी लिख दिया गलती से, एम कैपिटल लिखा है। बताओ एम से क्या आता है? एम से आता है मोशन। मोशन यानी क्या, जो फोर्स है किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है वो जो है ये थंब रिप्रेजेंट करेगा राइट हैंड का। देन क्या आता है, ये फर्स्ट फिंगर जो है हमारी, फर्स्ट फोर फिंगर, तो फर्स्ट से क्या आता है, एफ आता है। एफ से क्या रिप्रेजेंट करेंगे, फील्ड। कौन सा फील्ड, अरे मैग्नेटिक फील्ड। तो ये जो मिडिल फिंगर है, सेंट्रल फिंगर है, ये क्या रिप्रेजेंट करेगी, सेंट्रल फिंगर रिप्रेजेंट करती है सी से, सी को याद रखो करंट। तो यानी फील्ड दिया है, मोशन दिया है, हम करंट का डायरेक्शन निकाल लेंगे। तो पीछे सिंपली डायग्राम में हमें काम क्या करना है, सबसे पहले कहा गया है कि ऐसा मान लो आर्मेचर ABCD जो है वो एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। वो कैसी हरकत हो रही है देखो, एंटी क्लॉकवाइज यानी ये जो AD है ये अंदर जाएगा और BC आर्म बाहर आएगा। तो इधर आके देखो, इस डायग्राम में समझाते हैं, आ जाओ आ जाओ <clears throat> आ जाओ। देखो भाई A B C D ये आपका आर्मेचर है। क्लियर है कि नहीं कहानी? अब होगा क्या, अब कहानी क्या होगी समझो। इस केस में सबसे पहले हमने क्या किया, हमने जो है इसको घुमाया एंटी क्लॉकवाइज, उल्टा घुमा रहे हैं, यूं घुमा रहे हैं। कैसे घुमा रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज घुमाया जा रहा है। अब जब बेटा मेरे ध्यान से सुनना, एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे, ये जैसे मेरा हाथ है, ठीक है, इसको कैसे घुमाया, एंटी क्लॉकवाइज, ऐसे घुमाया एंटी क्लॉकवाइज। तो विच मीन्स ये जो ए है, ये जो ए है ये कहाँ चला जाएगा, अंदर की साइड, इनवर्ड चला जाएगा। और ये डी जो है ये कहाँ आ जाएगा, आउटवर्ड, बाहर की साइड आ जाएगा। मानते हो कि नहीं? बिल्कुल मानते हैं मैम। तो ए कैसा चला गया, इनवर्ड, जिसे यूजुअली क्रॉस से रिप्रेजेंट करते हैं, और आउटवर्ड को डॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर है? अच्छा भाई, अब मैग्नेटिक फील्ड किधर है, हमें पता है मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से साउथ पोल जाती है, आउटसाइड द मैग्नेट, तो क्लियरली इस तरफ जाएगी, किधर जाएगी, राइट साइड जाएगी। तो बेटा जरा उठाना, कौन सा, राइट हैंड। अब बात को ध्यान से समझना, मैग्नेटिक फील्ड किधर है, फील्ड को कौन रिप्रेजेंट करती है, फोर फिंगर। फील्ड को कौन रिप्रेजेंट करती है, फोर फिंगर। तो फोर फिंगर ऐसे है, <coughs> फोर फिंगर कैसे है, ऐसे है। और जरा मुझे ये बताओ कि आपका जो कॉइल है वो कैसे घूम रहा है, ये जो कॉइल है कैसे घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है मैम। तो फील्ड कुछ ऐसे है, ए अभी इस साइड पे, पहले एक जगह ध्यान दो, ये थोड़ा मिटा देती हूँ मैं, देखना जरा, ए पे ध्यान देना, डी को भूल जाओ अभी दो मिनट के लिए, ए पे ध्यान दो। ये फील्ड है, ये फोर फिंगर फील्ड दिखा रही है। अब मोशन कौन बताएगा, थंब। तो ए अभी कहाँ जा रहा है, इनवर्ड।
ए कहाँ जा रहा है? जब कॉइल एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा इनवर्ड, ये फील्ड है तो करंट का बेटा मेरे डायरेक्शन क्या आएगा? डाउनवर्ड। समझे? ये इनवर्ड का समझ आया तो कहानी कैसी होगी? अब यहाँ नीचे जाएगा तो यहाँ ऊपर जाएगा। अरे अपना राइट हैंड लेके करके देखना, ऐसा नहीं है मैम कर रही है ठीक है मैम सही बात बोल रहे होगे, जब मैंने बताया है आपको रूल तो आप ट्राई करके देखो उसको, बिल्कुल ऐसा ही डायरेक्शन जाएगा। एंड जब आप ऑपोजिट करोगे तो डायरेक्शन रिवर्स हो जाएंगे, बिकॉज राइट हैंड पे हम ऑलरेडी राइट हैंड रूल पे काफ़ी बातें कर चुके हैं। So I hope this concept must be super clear. Applying Fleming's right hand rule, we find that induced current in the armature is there due to which G यानी galvanometer shows deflection towards the right, यानी डिफ्लेक्शन आपको देखने को मिलेगा। अगेन इस डायग्राम से क्लियरली समझ आता है। देखो बेटा ये यहाँ पे कैसा डायरेक्शन है, एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहे हैं तो देखो जरा करंट कहाँ जा रहा है, इस साइड से, इस आर्म से नीचे, इस आर्म से ऊपर, फील्ड इस साइड है। क्लियर है? तो इस वे से जो है ac generator काम करते हैं। जब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा ना तो ये बिल्कुल नहीं लगेगा कि कितने डिफिकल्ट टॉपिक्स हैं। यूजुअली बोर्ड्स वगैरह में क्लियरली बड़े-बड़े मार्क्स वाले क्वेश्चन आते हैं, मतलब, अ, 3 या 5 मार्क्स के जो क्वेश्चन होते हैं, क्योंकि इसकी पूरी वर्किंग है, इसको समझ जाओगे तो आराम से सबसे स्कोरिंग टॉपिक है ये। ऑलराइट, कुछ कुछ कॉन्सेप्ट जो मैंने कह दिया उसको भूलना नहीं। स्लिप रिंग्स हैं ये, ओके, स्लिप रिंग्स हैं और रिंग और brush same to same connected रहेंगे, आर वन बी वन से आर टू बी टू से, कितना भी घुमा लो, किस साइड भी घुमा लो। ऑलराइट, चलो भाई, after the armature has turn through 180 degree it occupies the position with the armature rotating in this, rotating in the same direction. <coughs> B moves inwards and AD moves outwards. तो सेम डायरेक्शन में जब मूव कर रहा है देन अगेन क्या होगा, B जो है BE actually move inward, अंदर मूव करेगा, AD outward. So again आप राइट हैंड का रूल अप्लाई करोगे एंड अगेन आप सेम चीजें फाइंड आउट कर पाओगे। एक छोटी सी टिप दूंगी कि यार इस डायरेक्शन वाली चीज को, डायरेक्शन यानी क्या कि किस केस में, कि जैसे हमने कहा एंटी क्लॉकवाइज केस में इस साइड पे लेफ्ट में नीचे आ रहा है करंट, ऊपर जा रहा है, इसको लर्न मत करना। कोशिश ऐसी करो, हाँ 2-3 बार आप डायग्राम बनाओ कॉपी में, देन उसको सॉल्व करो तो ठीक है, तो हो सकता है कभी कभार मेमोरी में रह जाती है वो चीज़ें, बट डोंट ट्राई कि आप उसको रटने जाओ, क्योंकि ये चीज़ मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगी। समझने के बाद भी ये वाली चीज़ मत रटना, क्योंकि क्या है कभी कभार आपको एग्जाम में कंसिडरेशन दे दिया, जैसे मान लो आपने जब पढ़ा था, होता है ऐसा और बहुत बार हो चुका है, मान लो आपने जब कॉइल पढ़ा था तो आपने ये पढ़ा था ए बी सी डी, तो आपको चीज़ें इस हिसाब से याद हो गई थी। एग्जाम में आपको कह दिया take the coil to be, ऐसे कह दिया यहाँ से ले लो ए बी सी डी, तो बेटा पूरी कहानी बदल जाएगी इस केस में। तो क्या होता है, हमको एक चीज़ याद रह जाती है इस केस में, तो ये वाला लेफ्ट आर्म ए डी हो गया ए बी की जगह। So don't confuse those things, सिर्फ कॉन्सेप्ट और लेफ्ट और राइट और लेफ्ट हैंड रूल एक्चुअली दोनों याद रखो तो बेटर है, ठीक है। चलिए We see that the direction of induced current changes in external circuit every halt revolution of the armature, that is after armature has turned through an angle of 180 degree from its initial position. तो यानी 180 डिग्री से जब वो टर्न कर देता है आर्मेचर, तो हम देखते हैं थोड़ी थोड़ी देर में, यानी हर हॉल्ट में जो है इंड्यूस करेक्शन, इंड्यूस करंट का डायरेक्शन बदल रहा है। Alright, hence the induced current is alternating in nature. Alternating यानी क्या, एक तो सबसे पहली बात मैग्नीट्यूड भी बदल रहा है और मेन फोकस यहाँ पे किसका है, डायरेक्शन का है, कि भाई करंट का डायरेक्शन भी मेनली चेंज हो रहा है। दैट इज वाई इसका नाम क्या पड़ा है, alternating current. Okay, magnitude of induced EMF in a generator can be increased by, simple सी कहानी है, कैसे बढ़ा सकते हो, ईएमएफ क्या होता है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। सिंपली अभी के लिए आप इसको वोल्टेज भी समझ सकते हो। ओके, कैसे बढ़ा सकते हो, देखो वोल्टेज बढ़ेगा तो करंट भी बढ़ेगा, बिकॉज हमें पता है V is equal to I R directly proportional होता है वोल्टेज करंट के। ये सब कहानी हम ऑलरेडी इलेक्ट्रिसिटी में देख चुके हैं, तो काफी आसान है हमारे लिए। Number one, increasing the number of turns of armature. Armature के जितने टर्न्स बढ़ाओगे, जितने टर्न्स बढ़ाओगे आर्मेचर के, उतना ज्यादा जो है आपको क्या मिलेगा, ईएमएफ का magnitude. Number two, increasing the area of armature. इस पे सवाल आता है, इसका जवाब मैं देती हूँ बेटा। एरिया बढ़ाने से क्या होता है, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही मैग्नेटिक फ्लक्स की बात बताई थी, अरे याद है कि नहीं, फील्ड लाइंस की बात बेटा अपन ने करी थी। तो फील्ड लाइंस में अगर मैंने इतना सर्कल बनाया है, इतना, और एक बनाया है इतू सा, तो मुझे जरा और थोड़ा सा छोटू कर देते हैं एकदम, ठीक है भाई आ जाओ। अब जब मैंने पास करी है यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, कोई मैग्नेट है, यहाँ से फील्ड लाइन आ रही है, तो जरा बेटा गिन के तो बताना, गिन के तो बताना कि कितनी फील्ड लाइंस कहाँ से क्रॉस कर रही हैं। चलो, तो जब आप क्लियरली देखोगे जो बड़ा एरिया है उससे ज्यादा फील्ड लाइन क्रॉस कर रही है, वेर एज ये छोटे एरिया से देखो ओनली वन टू, हार्डली तीन से चार लाइन क्रॉस कर रही है, लेकिन इससे जो है सात आठ लाइनें क्रॉस कर रही है, which means if you will increase the area तो आपका है मैग्नेटिक फ्लक्स भी बढ़ जाएगा और जो है इंड्यूस्ड ईएमएफ उसका भी मैग्नीट्यूड इंक्रीज हो जाएगा। Clear? Number three, increasing speed of rotation of the armature. Obviously बात है, जितनी स्पीड से आप आर्मेचर को घुमाओगे, अरे जितनी स्पीड से घुमाओगे उतनी जल्दी जल्दी फील्ड लाइन चेंज होंगी कि नहीं। दस आ गई, छह आ गई, बीस आ गई, पंद्रह, बहुत ही स्पीड में आती जाएंगी, स्पीड में आएंगी, वही कहानी, ईएमएफ बढ़ जाएगा। Next, increase in the strength of the magnetic field. काफी ऑब्वियस सी चीज है, मैग्नेटिक फील्ड का आप स्ट्रेंथ इंक्रीज करोगे तो जो है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस भी बढ़ जाएंगी। देन अगेन घूम फिर के वही कहानी जाएगी कि करंट इंड्यूस भी बढ़ जाएगा और इंड्यूस्ड ईएमएफ यानी वोल्टेज भी बढ़ा हुआ मिलेगा। Alright, <clears throat> so I hope AC generator clear होगा। उसके बाद हम आते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट लेकिन ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, DC generator. DC generator DC motor जैसे पढ़ा था, इसका कंस्ट्रक्शन पूरा का पूरा वही है। बात मेरी अच्छे से सुनना, हाफ इंफॉर्मेशन लेके मत जाना। मैंने क्या कहा, DC generator, direct current generator का जो पूरा कंस्ट्रक्शन आप देखोगे, it is just as similar to जो हमने देखा था डीसी मोटर। बस फर्क इतना है कि डीसी मोटर में हमने एक बैटरी लिया था, यानी करंट हम बाहर से लेके आए थे, लेकिन in this case, in this case हम मैकेनिकल एनर्जी का यूज करके करंट इंड्यूस कर रहे हैं। सो आई होप कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर होगा इसका। The principle, construction and working of a DC generator is the same as that of AC generator. तो डीसी और AC की वर्किंग बिल्कुल सेम है, एक्सेप्ट दैट स्लिप रिंग्स की जगह, क्योंकि मैंने क्या कहा बेटा, मेरे वर्ड्स को ध्यान से सुना करो। मैंने कहा इसका जो ये आपको पूरा सेटअप है, मैंने क्या कहा सेटअप, अरे जैसे मूवी के सेटअप होते हैं, कुछ कुछ मूवी बिल्कुल लगता है सेम जगह पे बनी है, भूल भुलैया वन, भूल भुलैया टू, एक ही हवेली पे बनी है ऐसा लगता है, तो सेटअप सेम है। तो सेटअप किसका, DC generator and DC motor का सेम है, एक्सेप्ट सेम है एक्सेप्ट कि इसमें जो है बैटरी थी, इसमें बैटरी नहीं है। ओके, इसमें करंट हम नहीं ला रहे हैं। On the other hand AC generator और डीसी जनरेटर की वर्किंग पूरी सेम है, एक्सेप्ट इसमें स्लिप रिंग्स की जगह क्या होंगी, स्प्लिट रिंग, टूटी हुई आधी आधी रिंग्स होंगी। I hope this point is clear. Clear है बिल्कुल। चलिए, in a split ring R one and R two are two halves of the same ring. यानी जैसे मान लो, काफी अच्छा सा एग्जाम्पल है, मेरे पास ब्रेसलेट भी है, आउच, चलो देखो ये ब्रेसलेट है भाई, ये रिंग है मान लो, तो ये जो पूरी की पूरी रिंग है, कंसिडर कि इस रिंग को मैंने यहाँ से भी तोड़ दिया और यहाँ से, मैं तोड़ूंगी नहीं, नया ब्रेसलेट लाई हूँ भाई, ऐसा मत करना, ठीक है। तो यानी यहाँ से भी तोड़ दिया, तो मतलब same ring, you don't have to use different rings, same ही रिंग को हम तोड़ दे रहे हैं, तो उसे कहते हैं स्प्लिट रिंग्स। ऑलराइट, चलिए भाई आगे आते हैं। इस टाइप का आपको दिखता है स्ट्रक्चर, कैसा है स्प्लिट रिंग्स की कहानी। देखो भाई, as it is clear from by using the split ring, the direction of the induced current does not change in the external circuit throughout the complete rotation of the armature. In other words, current in the external circuit always flows in the same direction. DC motor को बेटा याद करो, देखो सारी कहानी सेम है, सारी कहानी ऑलमोस्ट सेम है, इसी के जैसी है। मैं यहीं पे आपको एक्चुअल में चेंज करके बताती हूँ तो थोड़ा समझ आ जाएगा कि कहानी क्या हो रही है। यहाँ पे हमने जैसे पूरी की पूरी स्लिप रिंग लगाई थी, instead of that, instead of that हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे स्लिप रिंग की जगह देखो मैं क्या करती हूँ, आओ भाई आओ आओ देखो देखो, चलो भाई। In this case we are going to use slit rings. Slit, split rings कैसी होती है? स्लिट क्यों बोल रही हूँ मैं बार बार, स्प्लिट रिंग्स है भाई, स्प्लिट रिंग्स है। ये देखो आधी टूटी हुई रिंग बीच में जगह छोड़ देना भाई, चिपका नहीं देनी है उसको, ठीक है। चिपका दोगे तो उसको बढ़िया शॉर्ट सर्किट मिल जाएगा और वहीं पे अपना काम चालू कर देगी। यहाँ मैं लगा देती हूँ गैल्वेनोमीटर, ठीक है, ये हमारा जी है, ये स्प्लिट रिंग्स है और यहाँ पे आ जाएंगी ब्रशेस, ठीक है। ब्रश यहाँ भी है बिल्कुल, ये है एस वन बी वन, ये है एस टू बी टू। देख लिया फर्क कैसे आ गया, चेंज क्या आ गया, बाकी वही है, बाकी मैग्नेट है, आर्मेचर कॉइल है, एक्सिल है, और AC की जगह मैम बस हेडिंग चेंज कर दो, dc generator लिख दो। बैटरी हमने ली नहीं है भाई, बैटरी नहीं लेनी हम, हमको मैकेनिकल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी को बदल के करंट इंड्यूस करना है। समझ गए डिफरेंस कैसा बना है ये। अब स्लिप रिंग्स मिटा के क्या हो जाएगा ये स्लिट रिंग्स, टूटी हुई रिंग, टूटी अंगूठी, ठीक है। चलो भाई ओके, सो देखो <clears throat> स्लिट रिंग्स की कहानी क्या होती है, स्प्लिट रिंग्स की कहानी ऐसी है कि इस केस में आप जो है करंट का डायरेक्शन बदल नहीं सकते। क्यों? क्योंकि आर्मेचर कॉइल जो है कंप्लीट रोटेशन में एक ही जैसा घूमेगा, यानी ऑल्टरनेटिंग करंट जैसी कहानी नहीं है कि आप एक बार एंटी क्लॉकवाइज में करंट ऊपर नीचे फिर क्लॉकवाइज में, ऐसा डायरेक्शन नहीं चेंज कर रहा current. In this case current in the external circuit always flows in the same direction, hence induced current is unidirectional. आप ऐसा भी कह सकते हो कि डीसी क्या है, यूनिडायरेक्शनल है, AC क्या है, बाय, बी आई, बाय डायरेक्शन, दोनों डायरेक्शन में फ्लो कर सकता है वो। ओके, तो इस टाइप का स्ट्रक्चर है, हम ऑलरेडी डीसी मोटर में पढ़ चुके हैं, बता देती हूँ फिर भी क्विकली से। देखो बेटा, इसको हमने घुमाया है एक्सल से, इसको हमने घुमाया है, तो एक बात मेरी याद रखना, यहाँ पे फर्क क्या होता है, यहाँ पे जो है B one R two B two R two, ये पोजीशन चेंज करेंगे। कहानी क्या होती है, इसमें भी घूमेगी तो स्प्लिट रिंग, बेटा ब्रश तो अपनी एक ही जगह पे रहेंगे, ब्रश नहीं घूमता है, ब्रश नहीं घूमता है, रिंग घूमती है, ब्रश नहीं घूमता है, रिंग घूमती है। लेकिन क्योंकि ये क्या है, स्प्लिट रिंग है, तो ये रिंग जब ऐसे घूमेगी, ये रिंग जब ऐसे घूमेगी तो ये एस वन घूम के आ जाएगी इस पोजीशन पे, एस टू घूम के आ जाएगी इस पोजीशन पे। मतलब थोड़ी देर पहले एस वन बी वन के साथ थी, लेकिन जैसे ही घूमी तो एस वन कहाँ चली गई, बी टू के पास, फिर घूमी फिर बी वन, फिर घूमी फिर बी टू। तो यानी क्या, ब्रशेस का काम क्या है, सिर्फ इतना समझ गए, जगह पे खड़े रहना और इन रिंग्स का कांटेक्ट देना किसके साथ, जो भी डिवाइस कनेक्टेड है। क्लियर है, बिल्कुल समझ गए। और घूमेगा कौन, कॉइल घूमेगी और रिंग घूमेगी।
सवाल ये भी पूछते हैं कि मैम इन रिंग्स को यहाँ के यहाँ जोड़ दे तो क्या दिक्कत होती है? तो बेटा आगे डोमेस्टिक सर्किट्स में हम देखेंगे, शॉर्ट सर्किट देखेंगे, ये पूरी की पूरी रिंग कंप्लीट हो जाएगी जब, तो यहीं के यहीं करंट घूम के वापस नहीं चला जाएगा। मेरी बात तो समझो, यहीं के यहीं जो है कहानी खत्म हो जाएगी उसकी। तो आप जो है ज़्यादा इसमें दिमाग मत लगाना कि मैम ये कटी हुई टूटी हुई रिंग्स क्यों हैं। ओके, स्टोरी समझ आई है स्प्लिट रिंग्स की। चलिए आगे देखते हैं हम, ये सेम डायग्राम है, थोड़ा और ज़्यादा ही आगे निकल गए तो बोलोगे मैम इधर आओ। देखो ये सेम ही कहानी है जो हमने देखी थी। यहाँ पे स्प्लिट रिंग लगी हुई है, आर वन आर टू है, ब्रशेस लगे हैं। पहले क्या काम कर रहे हैं, इसमें भी आप फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल अप्लाई कर सकते हैं। करना क्या है आपको, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाना है किसे, कॉइल को। एंटी क्लॉकवाइज घुमाया, फिर से फ्लेमिंग का आप राइट हैंड रूल लगाओगे, कहानी वही चलेगी। एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे, ये वाला आर्म अंदर जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड, ये नॉर्थ टू साउथ है, नॉर्थ टू साउथ कौन बताता है magnetic field, first four finger बताती है भाई। अरे फोर का मतलब चार नहीं होता है, पहली बात तो ना मुझे बताते बताते हंसी आती है, मुझे लगता है कोई तो ऐसे होंगे जो सोचते हैं फोर का मतलब एफ ओ यू आर है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई शर्म वाली बात नहीं है, होता है फोर एफ ओ यू आर लगता है, एफ ओ आर ई फोर है बेटा, ये वाली फोर फिंगर की बात कर रही हूँ। आ जाओ। और ऐसे कोई छोटे छोटे डाउट्स होते हैं ना तो घबराया मत करो कि यार मैम क्या सोचेंगे, कैसे डाउट पूछ रहे हैं हम। डाउट में सोचना नहीं होता, डाउट में सिर्फ पूछना होता है, क्योंकि डाउट आएगा तो क्लियर होगा, क्लियर होता है हमेशा के लिए याद रहता है, ये बात याद रखना, ठीक है। तो छोटे मोटे डाउट्स कुछ भी आते हैं कमेंट सेक्शन में पूछा करो, मैं बिल्कुल वहां आपको जवाब दूंगी, ठीक है। चलिए, तो फोर फिंगर यानी क्या, <clears throat> ये वाली फोर फिंगर की बात हो रही है। मैग्नेटिज्म ऐसे जा रहा है भाई, मैग्नेट फील्ड ऐसे जा रही है। ये कौन है, ये बताता है मोशन। ये वाला आर्म अंदर गया तो बेटा करंट कहाँ जाएगा, नीचे। ये आ रहा है ना नीचे, यहाँ से नीचे आया, यहाँ के घूम के गया, यहाँ सर्किट कंप्लीट हुआ, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हुआ, फिर यहाँ से करंट गया, कहानी चलती जाएगी। लेकिन बस कहानी क्या है कि करंट का डायरेक्शन बदलेगा नहीं, डीसी है, डायरेक्ट करंट है, क्योंकि प्रेजेंस ऑफ किसका प्रेजेंस है, स्प्लिट रिंग्स का प्रेजेंट है, टूटी हुई अंगूठी का प्रेजेंट है। ऑल राइट, चलिए, सो उम्मीद करती हूँ ये कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल क्लियर होगा। इसी के साथ खत्म होता है हमारा टॉपिक इलेक्ट्रिक जनरेटर का। आई वेरी वेल होप कि आपके जितने भी डाउट्स होंगे वो क्लियर हो गए होंगे, और अगर डाउट्स क्लियर होते हैं तो please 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 comment section में बताया करो, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले। एंड इन केस अगर कोई डाउट रह भी जाता है तो वो भी कमेंट करके बताओ, मैं आपको पर्सनली मैसेज करके आपके डाउट ज़रूर क्लियर करूँगी। तो मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि Magnet Brains पे लेफ्ट साइड पे आपको जितने भी कोर्सेज दिख रहे हैं, इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी अगेन ऐसा नहीं है कि आप Magnet Brains पे किसी भी टीचर के दो तीन लेक्चर देखोगे और आपसे जो है हम कोई चार्ज मांगेंगे कि ये पैकेज खरीद लो, बिल्कुल नहीं। सभी वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ताकि आपकी पढ़ाई में कोई रुकावटें नहीं हैं। और सिर्फ आप लोगों के लिए ही हमने जितने भी हमारा एक नंबर कंटेंट है उन्हें डाल दिया है बुक्स एंड ई बुक्स में।
यानी आपको देखने को मिलेंगी variety of theory books, sample paper books, अलग-अलग चैप्टर की बुक्स जो हैं, एमसीक्यू बुक्स हैं, ये सब Magnet Brains की तरफ से आपको मिल सकती हैं बुक्स एंड ई बुक्स। डिस्क्रिप्शन में जो है आपको लिंक दिया होगा, यानी वीडियो के नीचे में एक डिस्क्रिप्शन है, उसमें एक फॉर्म का लिंक है। वो फॉर्म को करना क्या है, आपको अच्छे से फिलअप करना है, देन Magnet Brains की टीम आपसे जल्द से जल्द कॉन्टैक्ट करेंगी। सो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलना। See you all in the next session, जो कि रहेगा हमारा डोमेस्टिक सर्किट के ऊपर और इस चैप्टर का लास्ट सेशन होगा। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye.